हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fourteen chapter chemical effects of electric current का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं and that is detection of weak current. Previous session में हमने बात करी थी तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स के ऊपर। कौन कौन से थे वो तीन important terms? Electrolyte, electrodes and electrolytic cell. एक ऐसा लिक्विड जो कि अपने थ्रू इलेक्ट्रिक करंट को पास होने दे, या आप ये भी बोल सकते हो कि एक ऐसा लिक्विड जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए, तो उस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम एसिड को पानी में डाल दें, बेस को पानी में डाल दें या किसी सॉल्ट को हम पानी में डाल दें, तो ये तीनों ही सॉल्यूशंस क्या करने वाले हैं? इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाले हैं। इसका मतलब क्या कि हमारे एसिड्स के सॉल्यूशन, बेसिस के सॉल्यूशंस या सॉल्ट्स के सॉल्यूशंस, ये तीनों ही टाइप के सॉल्यूशंस क्या होते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स ही होते हैं। अब एक बड़ा सवाल ये था हमारा कि आखिर हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स के पास ऐसा क्या होता है कि जिसके कारण वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाते हैं। तो भाई सीधी सी बात है, हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स के पास होते हैं आयंस, बहुत सारे आयंस, और जब ये आयंस फ्लो करते हैं ना, हम तभी बोलते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो रहा है। तो अब हमारे पास एक इलेक्ट्रोलाइट आ गया है, उसके बहुत सारे आयंस भी आ गए हैं। अब मुद्दा ये है कि इलेक्ट्रोलाइट के आयंस को फ्लो कैसे करवाया जाए, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं किसका? इलेक्ट्रिक करंट का। हम इलेक्ट्रोलाइट को इलेक्ट्रिक करंट देते हैं जिसके कारण उस इलेक्ट्रोलाइट के आयंस फ्लो करने लगते हैं। अब सवाल यह है कि अगर हमें इलेक्ट्रोलाइट तक इलेक्ट्रिक करंट को सप्लाई करना है तो किसी ना किसी चीज़ का तो हम यूज़ करना पड़ेगा ना। हम क्या यूज़ करते हैं? तो मेटल की रॉड्स का या मेटल की प्लेट्स का। तो इन्हीं मेटल की रॉड्स या प्लेट्स को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोड्स बोलते हैं। दो टाइप के होते हैं इलेक्ट्रोड्स, एक एनोड और दूसरा कैथोड। तो इन इलेक्ट्रोड्स को ही हम क्या करते हैं, किसी सेल या बैटरी से कनेक्ट करते हैं और इन्हीं इलेक्ट्रोड्स के थ्रू इलेक्ट्रोलाइट में इलेक्ट्रिक करंट का को सप्लाई करते हैं। ठीक है। अब एक ऐसा वेसल, एक ऐसा कंटेनर जिसमें कि पूरी प्रोसेस चलती है कि एक हमारे पास वेसल है जिसमें कि इलेक्ट्रोलाइट भरा हुआ है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रोड्स के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट भेज रहे हैं। इलेक्ट्रिक करंट के आते ही इलेक्ट्रोलाइट के जो आयंस हैं वो क्या करने लगे, फ्लो करने लगे, जिसके कारण इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो शुरू हो गया। तो एक ऐसा वेसल जिसमें कि पूरी ये प्रोसेस चलती रहती है, उससे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोलते हैं। तो इन तीनों ही टर्म्स को हमने और डिटेल में डिस्कस किया था अपने प्रीवियस सेशन में, और ये पूरी कहानी थी हमारे प्रीवियस सेशन की। उम्मीद करती हूँ कि सभी को ये कहानी समझ में आई होगी। और आज के इस सेशन में हम एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे। नया टॉपिक कौन सा है? यही वाला, डिटेक्शन ऑफ वीक करंट। यानी कि अब हमारे एक लिक्विड में क्या हो रहा है, एक वीक करंट फ्लो हो रहा है।
तो उस वीक करंट को कैसे डिटेक्ट किया जाए। स्ट्रॉन्ग करंट को डिटेक्ट करना बहुत ही आसान होता है, लेकिन वीक करंट को डिटेक्ट करना काफ़ी मुश्किल होता है। चलो देखते हैं, आज की सेशन में हम सीखते हैं कि कैसे एक वीक करंट को डिटेक्ट किया जाए, कैसे उसका डिटेक्शन किया जाए। सो आई होप आज के सेशन का जो टारगेट है वो सभी बच्चों को है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं ना, जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे अपने चैप्टर के एक और नए टॉपिक के ऊपर। अब इससे पहले कि हम ये सीखें कि वीक करंट को, जो कि एक लिक्विड के थ्रू फ्लो हो रहा है, उसको कैसे डिटेक्ट हम करें, इसके पहले ये जो आपके पास दो पिक्चर्स आपको दिखाई दे रही होंगी, इन पिक्चर्स को हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पे एग्जैक्टली हो क्या रहा है। आपके पास एक वेसल है जिसमें कि आ, इस वेसल में क्या भरा हुआ है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड भरा हुआ है, यानी कि HCl भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है, HCl भरा हुआ है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे दो लोहे की कीलों का भी यूज़ किया गया है, यानी कि यहाँ पे दो आयरन नेल्स भी हैं हमारे पास। इन दोनों ही नेल्स को हमने एक सेल और एक बल्ब के थ्रू कनेक्ट किया है, ठीक है। तो ये पूरा आपको ये जो सेटअप है, क्या ये समझ में आया कि हमारे पास एक वेसल है, एक कंटेनर है जिसमें कि हमने HCl डाला हुआ है, और आप बोल सकते हो कि HCl के साथ ही साथ हमारे पास क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी है, ठीक है। और दो हमने लोहे की कीलें डाल के रखी हुई हैं और इन दोनों ही आयरन नेल्स को हमने वायर्स के थ्रू कनेक्ट किया है, किसके साथ, एक सेल के साथ और एक बल्ब के साथ। होगा क्या, जैसे ही हम पूरा कनेक्शन बिठाएंगे, है ना, बैटरी वगैरह को, सेल वगैरह को जब हम ऑन कर देंगे, सपोज यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक स्विच भी लगा हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे स्विच ऑन करने वाले हैं या पूरा का पूरा हमारा जो you know setup है इसको हम रेडी करने वाले हैं, वैसे ही क्या होगा, ये जो बल्ब है ना, ये क्या करने लगेगा, ग्लो करने लगेगा। सेटअप आपको समझ में आ गया ना पूरा। अब इस सेटअप के बाद में हुआ क्या, इसको बनाने के बाद भी ये जो बल्ब हमने लगाया था ये क्या करने लगा, ग्लो करने लगा। ग्लो करने का मतलब क्या है कि बल्ब जो है वो जलने लगा, बल्ब से रोशनी आने लगी। अब मुद्दा यह है कि आखिर इसमें ऐसा क्या हो गया, इस सेटअप में हमने ऐसा क्या कर दिया कि ये जो इलेक्ट्रिक बल्ब है ये ग्लो करने लगा। तो बड़ा ही आसान है, इस वेसल में आपके पास था क्या, इस वेसल में आपके पास था HCl hydrochloric acid. और अभी अभी मैंने आपको बताया है थोड़ी देर पहले, इनफैक्ट हमने प्रीवियस सेशन में भी ये चीज़ डिस्कस करी है कि हमारे जो एसिड्स के जो सॉल्यूशंस होते हैं, कि आपके पास एक एसिड है उसको आपने पानी में डाल दिया तो वो क्या करेगा, वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगा, यानी कि जो एसिडिक सोल्यूशन आया हमारे पास वो क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट ही तो है। तो यहाँ पे भी हमारे पास क्या था, एक एसिड ही तो था जिसको कि हमने थोड़े से पानी में डाला था।
और हुआ क्या कि जैसे ही हमने आ, सेल वगैरह को जो है ना फिट किया तो सेल से आप बोल सकते हो कि एक इलेक्ट्रिक करंट आया। इलेक्ट्रिक करंट आया, कहाँ आया? इस HCl तक आया, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट तक आया। कैसे? तो यहाँ पे जो हमने दो लोहे की कीलों का यूज़ किया है ना, ये दोनों ही आयरन नेल्स आपको पता है कैसे बिहेव कर रही हैं? इलेक्ट्रोड्स के समान बिहेव कर रही हैं। कैसे बिहेव कर रही हैं? इलेक्ट्रोड्स के जैसे। तो यहाँ पे दोनों ही आयरन नेल्स क्या हो गई हैं? इलेक्ट्रोड्स का काम कर रही हैं। तो हमने सेल लगा करके जो भी हम you know electric current या पोटेंशियल भेजना चाहते हैं इलेक्ट्रोलाइट तक, वो हमने भेजा। कैसे भेजा? तो इन दोनों आयरन नेल्स या इलेक्ट्रोड्स के थ्रू भेजा। अब हुआ क्या कि करंट आ चुका है, कहाँ आ चुका है? इलेक्ट्रोलाइट यानी कि हमारे HCl के लेवल तक आ चुका है। तो इस करंट जैसी करंट आएगा, करंट के आने से होगा क्या, HCl जो है वो अपने आयंस में टूट जाएगा या डिसएसोसिएट हो जाएगा और क्या बन जाएंगे? H पॉजिटिव आयंस बन जाएंगे और क्लोराइड आयंस बन जाएंगे। तो अब जब हमारे पास आयंस आ चुके हैं इस वेसल में, इस कंटेनर में, तो होने क्या वाला है? अल्टीमेटली ये आयंस अपना फ्लो शुरू कर देंगे और जहां आयंस का फ्लो शुरू हुआ वहां समझ लीजिए कि इलेक्ट्रिक करंट का कंडक्शन शुरू हो चुका है और इसी इलेक्ट्रिक करंट के कंडक्शन के कारण हमारा ये जो बल्ब है ये क्या करने लगा है? ग्लो करने लगा है। भाई सीधी सी बात है, अगर आपको अपने इस सेटअप को आसान बनाना होता तो आप क्या करते, ये जो पूरा आपने वेसल लिया है जिसके आपने अंदर you know HCl डाला है, लोहे की दो किलो को जो है ना लगाया है, या पूरा सेटअप लेते ही नहीं। आप इसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करते, एक तार लेते, उसमें स्विच लगाते, एक बैटरी लगाते और एक बल्ब लगा देते। जैसे ही स्विच ऑन करते बल्ब तक करंट पहुंच जाता बैटरी का और जो बल्ब है वो जलने लगता। लेकिन हमें ये पता करना था कि HCl जो हमने लिया है वो HCl इलेक्ट्रिक करंट का कंडक्शन करवा पा रहा है या नहीं करवा पा रहा है। तो इसीलिए हमने पूरे अपने इस सर्किट में क्या करा, ये एक वेसल जो है ना इंसर्ट कर दिया, इसको इंक्लूड कर दिया और इस कंटेनर में क्या भरा हुआ है, HCl भरा हुआ है। तो इस HCl में इलेक्ट्रिक करंट को भेजने के लिए हमने क्या करा, दो लोहे की किलो का यूज़ किया। अब जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट आया HCl में, तो HCl जो है अपने आयंस में स्प्लिट हो गया, आयंस में डिसएसोसिएट हो गया, H पॉजिटिव और क्लोराइड आयंस बन गए। और यही आयंस क्या करने वाले हैं, अब ये आयंस फ्लो करने वाले हैं। और जहां इन आयंस ने फ्लो करना शुरू करा वहां समझ जाइए कि इलेक्ट्रोलाइट में क्या होने वाला है, इलेक्ट्रोलाइट में इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो होना शुरू हो चुका है और इसके कारण हमारा पूरा का पूरा ये जो सेटअप है ना, जो सर्किट है वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। और इस कंप्लीट सर्किट के कारण जो बल्ब है, भाई देखो अगर मैं बोल रही हूँ कि HCl क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है, इसका मतलब क्या कि जो भी करंट HCl तक आया है उस करंट को HCl आगे जाने देगा। क्या आप इस चीज़ को समझ रहे हो? जैसे कि हम बोलते हैं कि हम अपने you know बिजली के तारों को बनाने के लिए, इलेक्ट्रिकल वायर्स को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, कॉपर मेटल का यूज़ करते हैं।
क्यों यूज़ कर रहे हैं हम कॉपर का मेटल? फॉर एग्जांपल मैं कॉपर का वायर हूँ, ठीक है, यहाँ से इलेक्ट्रिक करंट आ रहा है और इस इलेक्ट्रिक करंट को कहाँ जाना है, यहाँ जाना है। लेकिन इलेक्ट्रिक करंट यहाँ से वहाँ कैसे जा पाएगा? जब वो मुझसे क्रॉस होगा। मैं कौन हूँ? कॉपर का एक वायर हूँ। तो यहाँ से करंट आया, करंट मेरे अंदर गया। अब इस करंट को जो कि मेरे अंदर आया है, कॉपर वायर के अंदर आया है, कॉपर वायर इस करंट को रोकेगा नहीं, वो क्या करेगा, इसको आगे जाने देगा। तो कॉपर वायर ने करा क्या, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाया कि भाई जो भी करंट आ रहा है एक एंड से उसको आगे भेज दे वो दूसरे एंड तक। इसी को हम बोलते हैं क्या, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन। तो यहाँ पे भी तो यही हो रहा है कि HCl में, HCl हम यहाँ पे हमारा क्या हो चुका है, एक इलेक्ट्रोलाइट हो चुका है ना। HCl क्या है यहाँ पे, एक इलेक्ट्रोलाइट ही तो है। तो HCl आप बोल सकते हो कि आ, या इलेक्ट्रोलाइट तक, HCl के लेवल तक जो भी इलेक्ट्रिक करंट आया है उस इलेक्ट्रिक करंट को HCl ने या इलेक्ट्रोलाइट ने रोका नहीं अपने पास, उसको आगे जाने दिया। और आगे जाने से हुआ क्या, अल्टीमेटली ये करंट कहाँ तक पहुंच गया, बल्ब तक पहुंच गया। और बल्ब तक पहुंचने के बाद हुआ क्या, बल्ब जलने लगा। तो बल्ब जो ग्लो कर रहा है, जो ग्लोइंग बल्ब है हमारे पास, वो क्या इंडिकेट कर रहा है कि भाई इस पूरे सेटअप में, इस पूरे सर्किट में जब हमने HCl को क्या किया है, शामिल किया है, तो ये HCl current को रोक नहीं रहा है बल्कि करंट को आगे जाने दे रहा है। इसका मतलब डेफिनेटली HCl क्या कर रहा है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रोलाइट का काम कर रहा है। HCl क्या है, एक इलेक्ट्रोलाइट है जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है। जो भी उस तक इलेक्ट्रिक करंट आ रहा है उसको रोक के नहीं रख रहा है, उसको वो आगे जाने दे रहा है, उसको फ्लो करने दे रहा है। क्यों? क्योंकि HCl के पास क्या है, उसके प्यारे प्यारे आयंस हैं, H positive and chloride ions. ठीक है, ये समझ में आया। अब हम बात करते हैं अपने दूसरे इमेज की। दूसरे पिक्चर में हमारे पास क्या है, सेम सेटअप है हमारे पास, सेल है, बल्ब है, वायर्स हैं, दो हमारे पास लोहे की कीलें हैं। तो ये कीलें क्या करने वाली हैं, इलेक्ट्रोड्स का ही काम करने वाली हैं। अब हमने क्या करा कि इस बार अपने बीकर में, अपने वेसल में HCl और पानी वगैरह को नहीं डाला है, हमने यहाँ पे क्या कर लिया है, ग्लूकोज सोल्यूशन ले लिया है। क्या ले लिया है, ग्लूकोज सोल्यूशन ले लिया, यानी कि हमने पानी लिया और उसमें हमने क्या डाल दिया, ग्लूकोज डाल दिया। यहाँ पे तो हमने HCl solution लिया था, HCl में एसिड में थोड़ा सा पानी डाल दिया था, तो यहाँ पे हमारे पास क्या चुका था, HCl का सोल्यूशन आ चुका था। तो वो अपने आयंस में स्प्लिट हो गया, आयंस बन गए और इसके बाद में इलेक्ट्रिक करंट का कंडक्शन हो गया। लेकिन यहाँ पे क्या मसला है, यहाँ पे जब हमने HCl solution की जगह पे क्या लिया है, ग्लूकोज का सोल्यूशन लिया है। अब क्या हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है? नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है भाई? ऐसा तो नहीं है कि हमने बीकर के अंदर, वेसल के अंदर कुछ लिया ही नहीं था, सोल्यूशन लिया तो था। यहाँ पे भले ही हमारे पास HCl का था, लेकिन यहाँ पे भी तो हमने ग्लूकोज का सोल्यूशन लिया है। फिर यहाँ पे बल्ब क्यों नहीं ग्लो हुआ? वो इसलिए क्योंकि ग्लूकोज सोल्यूशन में आयंस होते ही नहीं है। अब जब आयंस ही नहीं होंगे तो फिर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन कैसे पॉसिबल है? तो ऐसा नहीं है कि ग्लूकोज सोल्यूशन तक इलेक्ट्रिक करंट आ नहीं रहा था, लोहे की कीलों के थ्रू आ रहा था, इलेक्ट्रोड्स के थ्रू ग्लूकोज सोल्यूशन में इलेक्ट्रिक करंट आ रहा था, लेकिन क्योंकि ग्लूकोज सोल्यूशन के पास आयंस नहीं थे, जिसके कारण आप बोल सकते हो कि आयंस फ्लो नहीं कर पाए। जब भाई आयंस होंगे ही नहीं तो फ्लो कौन करेगा, और जब अगर आयंस का फ्लो नहीं होगा तो फिर इलेक्ट्रिक करंट का भी कंडक्शन नहीं हो पाएगा। इसका मतलब क्या कि ग्लूकोज सोल्यूशन में जो भी इलेक्ट्रिक करंट आ रहा था वो इलेक्ट्रिक करंट आगे बढ़ ही नहीं पाया, और जब आगे बढ़ेगा ही नहीं तो बेचारा ये जो बल्ब हमने लगा करके रखा है ये ग्लो कैसे करेगा। तो अब आपको ये दोनों ही इमेजेस समझ में आई होंगी कि यहाँ पे क्यों बल्ब ग्लो कर रहा है और यहाँ पे क्यों बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम देखने वाले हैं आज के हमारे इस सेशन में। चलो अब यहाँ पे क्या बोला गया है, वीक कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के बारे में थोड़ी सी हमको you know बातें बताई गई हैं, उनको जल्दी से हम एक बार देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। In, in the previous case we have seen that electric current is passed through hydrochloric acid solution. The bulb glows brightly, indicating that the hydrochloric acid solution is a very good conductor of electricity. यहाँ पे हमने यही चीज़ तो देखी है कि हमारे पास जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सोल्यूशन था, इस सोल्यूशन को जब हमने यूज़ किया तो बल्ब जो है हमारा बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्लो कर रहा था। इसका मतलब क्या कि डेफिनेटली हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो सोल्यूशन है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का एक अच्छा कंडक्टर है। ठीक है, फिर इसके बाद में क्या बोला गया, but this is this is not so in the case of vinegar which is acetic acid solution या lemon juice which is a citric acid solution. तो जैसे इस इमेज में हमने क्या करा था, ये वाली इमेज में हमने ग्लूकोज सोल्यूशन लिया था। अब ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह पे आप कोई दूसरा सोल्यूशन भी ले सकते हो, जैसे कि आप विनेगर भी ले सकते हो, आप लेमन जूस भी ले सकते हो। चाहे आप ग्लूकोज सोल्यूशन ले लो, चाहे आप विनेगर सोल्यूशन ले लो, या चाहे आप लेमन जूस सोल्यूशन ले लो, आप कुछ भी ले लो, जो बल्ब है ना वो ग्लो करने वाला ही नहीं है। जैसे ग्लूकोज, ग्लूकोज सोल्यूशन में हमने बोल दिया कि बल्ब नहीं ग्लो करेगा, लेकिन जब हम बात करेंगे किसकी, विनेगर की, या आप बोल सकते हो कि you know lemon juice की, तो इसमें आप बोल सकते हो कि बल्ब ग्लो करेगा। तो ऐसा नहीं है कि लेमन जूस में और विनेगर में बल्ब ग्लो करेगा ही नहीं, करेगा, लेकिन जितना ब्रिलियंटली यहाँ पे एचसीएल सोल्यूशन के साथ जो बल्ब ग्लो कर रहा था, जितने ब्रिलियंटली ग्लो कर रहा था, उतना ब्रिलियंट ग्लो आपको बल्ब का लेमन जूस या विनेगर के केस में बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। ग्लूकोज तो आप बोल सकते हो कि सबसे क्या है, लीस्ट लेवल पे आता है, सबसे कमज़ोर है, वो तो किसी भी तरीके से कभी भी इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने वाला है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि उसके पास आयंस नहीं है। जब आयंस ही नहीं होंगे तो फिर कहाँ से जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होगा। लेकिन हमारे ये जो दो है ना, विनेगर और लेमन जूस, ये दोनों के पास तो आयंस है। क्यों आयंस है भाई? सीधी सी बात है, हमारे जो एसिड्स होते हैं उनका सोल्यूशन, हमारे बेसिस का सोल्यूशन और हमारे सॉल्ट्स का सोल्यूशन, इन तीनों टाइप, इन तीनों ही टाइप के सोल्यूशंस को हम इलेक्ट्रोलाइट्स क्यों बोल रहे हैं? वो इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि इन तीनों ही टाइप के सोल्यूशंस में क्या होते हैं, आयंस होते हैं। आयंस क्यों हो रहे हैं? क्योंकि अगर हम बात करेंगे किसी एसिड की, अगर हम बात करेंगे किसी बेस की, या अगर हम बात करेंगे किसकी, एक सॉल्ट की, तो ये सभी के सभी क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड्स होते हैं। ऐसे तो बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है, लेकिन जो जिसके बारे में आप डेफिनेटली क्लास नाइन्थ में और क्लास टेंथ में पढ़ोगे केमिस्ट्री में डिटेल में, लेकिन class 8th के लेवल पे मैं आपको इतना बता देना चाहती हूँ कि कई तरह के कंपाउंड्स होते हैं। उन्हीं में से आते हैं क्या कुछ आयनिक कंपाउंड्स, और हमारे एसिड्स, बेसिस एंड सॉल्ट्स, ये सब क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड्स ही होते हैं। क्यों बोल रहे हैं इनको आयनिक कंपाउंड्स? क्योंकि इनके पास आयंस होते हैं, बस इसीलिए, ठीक है। तो अब आप बोलोगे कि मैम आपने हमको प्रीवियस सेशन में बताया था कि जो विनेगर है जिसको कि हम अपने चाउमीन या you know noodles में डालते हैं, ये विनेगर, इस विनेगर में हम बोलते हैं कि एक एसिड होता है। कौन सा एसिड होता है? तो एसिटिक एसिड होता है। ऑल्दो ये एक माइल्ड एसिड है, एक इडेबल एसिड है और इसको हम कंज्यूम कर सकते हैं और कंजम्पशन से कोई भी लॉस हमें नहीं होता है, कोई भी डैमेज हमें नहीं होता है। तो आप बोलोगे कि मैम विनेगर में आपने बताया था कि क्या होता है, एसिटिक एसिड होता है, तो अगर हमने विनेगर को पानी में डाल दिया है तो क्या बन जाएगा हमारे पास, एसिटिक एसिड का सोल्यूशन बन जाएगा। तो ये भी तो एक एसिड है, तो फिर क्यों नहीं जब हम एक you know vessel में इलेक्ट्रोलाइसिस परफॉर्म कर ही रहे हैं और हमने क्या करा है, आप बोल सकते हो कि हमने जैसे कि यहाँ पे आपके पास HCl था ना, अब हमने HCl नहीं लिया है, यहाँ पे हमने क्या करा है, विनेगर सोल्यूशन लिया है, विनेगर सोल्यूशन लिया है, ठीक है। तो विनेगर सोल्यूशन हमने ले तो लिया, लेकिन इस सोल्यूशन को लेने के बाद जो बल्ब है वो ठीक से ग्लो क्यों नहीं कर पा रहा है? इनफैक्ट आप ये वाली इमेज देख लो तो ज़्यादा अच्छा आपको समझ में आएगा, ठीक है। इधर पे हो क्या रहा है, यहाँ पे हमने विनेगर लिया है, ये जो हमारे पास आपको पूरा वेसल दिखाई दे रहा होगा, ग्लास दिखाई दे रहा होगा, जिसमें कि दो आपके पास इलेक्ट्रोड्स डले हुए हैं, ये क्या है, विनेगर का ही सोल्यूशन है। तो फिर इस विनेगर सोल्यूशन के आने पर जो बल्ब है वो ठीक से ग्लो क्यों नहीं कर रहा है, बहुत ही लाइट या बोल सकते हो कि बहुत ही डिम है। डिम क्यों है, ब्राइटली ग्लो क्यों नहीं कर रहा है जैसे कि HCl में कर रहा था? वो इसलिए माना कि विनेगर में क्या है, एसिटिक एसिड है, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ चुका है, in short acetic acid solution आ चुका है, और डेफिनेटली इस एसिटिक एसिड सोल्यूशन में क्या होने वाले हैं, आयंस भी होने वाले हैं। तो फिर समस्या क्या है भाई, एसिडिक एसिड सोल्यूशन है, इस सोल्यूशन में आयंस भी हैं, तो आयंस के होते हुए भी जो बल्ब है वो ठीक से ग्लो क्यों नहीं कर रहा है, इतना डिम क्यों पड़ा हुआ है? वो इसलिए क्योंकि माना तो यहाँ पे आयंस है, लेकिन आयंस ज़्यादा है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो एसिटिक एसिड है ना, अभी बताया था कैसा एसिड होता है, माइल्ड होता है, ईडेबल होता है, काफ़ी you know कमज़ोर सा होता है, और एक ऐसा एसिड एसिड है जिसको कि हम खा सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं, करते ही हैं, और कोई नुकसान भी नहीं होता है उससे।
तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि जो सोल्यूशन आपने लिया है, सपोज यहाँ पे हमने एसिडिक सोल्यूशन लिया है, तो उस एसिडिक सोल्यूशन की जो स्ट्रेंथ है ना, उस पे भी डिपेंड, उसी पे डिपेंड करता है कि वो कितना अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का या कितना अच्छा कंडक्टर नहीं है। हमने जो पहले जो एग्जाम्पल में एसिडिक सोल्यूशन लिया था वो किसका था सोल्यूशन? हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सोल्यूशन था। वहाँ पे बल्ब बहुत बढ़िया तरीके से ग्लो कर रहा था, लेकिन यहाँ पे नहीं हुआ। यहाँ पे क्यों नहीं हुआ? एसिड तो हमने यहाँ भी लिया था, क्योंकि यहाँ पे हमने एक वीक एसिड लिया था। मैंने आपको प्रीवियस सेशन में बताया था कि जब भी हम किसी एसिड को पानी में डालते हैं तो वो एसिड पानी में जैसे ही हम डालेंगे तो पानी में आने के बाद क्या होता है, एसिड अपने आयंस में टूट जाता है। जैसे कि हमने HCl डाला पानी में, तो जैसे ही HCl को कौन मिलेगा, पानी मिलेगा, पानी में जाकर के वो H पॉजिटिव और क्लोराइड आयंस में वो टूट जाता है। अब जब हम इस पूरे सोल्यूशन में, एसिडिक सोल्यूशन में जब हम इलेक्ट्रिक करंट को पास करवाते हैं तो यही आयंस जो बने हैं HCl से, यही आयंस क्या करेंगे, सभी के सभी फ्लो करने लगेंगे और इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो जाएगा। तो HCl क्या है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। स्ट्रॉन्ग एसिड हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जैसे ही ये अपने पानी में जाएगा, अपने सोल्यूशन में जाएगा, ये अपने आयंस में स्प्लिट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने पानी में HCl के 10 मॉलिक्यूल्स डाले हैं तो दसों के दसों मॉलिक्यूल्स क्या करने वाले हैं, अपने आयंस में टूटने वाले हैं, डिसएसोसिएट होने वाले हैं। लेकिन ये केस एसिटिक एसिड का नहीं होता है। अगर हमने पानी में एसिटिक एसिड डाला है, एसिटिक एसिड के सपोज हमने कितने मॉलिक्यूल्स डाले हैं, 10 मॉलिक्यूल्स डाले हैं, तो 10 में से हो सकता है कि 2 से 3 मॉलिक्यूल्स क्या हो, आयंस में टूटे, बाकी के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो नहीं टूटते हैं। अब आप खुद ही सोचो, एक तरफ आपने 10 मॉलिक्यूल्स लिए थे HCl के और दूसरे साइड में आपने एसिटिक एसिड के 10 मॉलिक्यूल्स लिए थे। पानी आपके पास सेम था, मतलब अलग अलग था, HCl का पानी अलग है और एसिटिक एसिड का पानी अलग है। तो कौन से वाले सोल्यूशन में आपको ज़्यादा आयंस मिलेंगे? HCl वाले में। क्यों? क्योंकि उसमें जो हमने 10 मॉलिक्यूल्स लिए हैं, दसों के दसों मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, आयंस में टूट जाएंगे। लेकिन एसिटिक एसिड सोल्यूशन में क्या होने वाला है, 10 में से केवल 2 या 3 मॉलिक्यूल्स आयंस में टूटेंगे। तो सीधी सी बात है भाई, आयंस वहाँ पे क्या होने वाले हैं, नंबर ऑफ आयंस वहाँ पे कम होने वाले हैं। अब जब नंबर ऑफ आयंस ही कम होंगे तो कहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉपर कंडक्शन होगा? और अगर कंडक्शन नहीं होगा तो बेचारा ये जो बल्ब हमने लगा करके रखा है ये ठीक से ग्लो नहीं करेगा। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमारे घर में वोल्टेज जो है ना ऊपर नीचे होता है, तो एक बल्ब या एक ऐसी ट्यूबलाइट जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से ग्लो करती है, उसकी लाइट क्या हो जाती है, जब वोल्टेज ऊपर नीचे होता है तो उसकी लाइट डिम हो जाती है। तो जैसे ही लाइट डिम हुई तो हम बोल देते हैं कि यार आज जो है ना शायद वोल्टेज कम है, वोल्टेज कम है, इलेक्ट्रिक करंट जो है ना आप बोल सकते हो कि बल्ब या लाइट तक कम पहुंच रहा है, जिसके कारण उसकी ब्राइटनेस क्या हो गई है, कम हो गई है। तो यहाँ पे भी बल्ब की ब्राइटनेस कम क्यों हुई, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट कम पहुंच रहा था। कम क्यों पहुंचा, क्योंकि हमने एक वीक एसिडिक सोल्यूशन लिया था। वीक क्यों लिया है हमने, मतलब वीक कौन सा लिया है, तो एसिडिक एसिड सोल्यूशन हमने लिया है। इसके अलावा आप क्या ले सकते हो, लेमन जूस भी ले सकते हो, पानी में लेमन जूस डाल दो, और उसको आप क्या करो, एज एन इलेक्ट्रोलाइट यूज करो, तो भी बल्ब की यही सिचुएशन आने वाली है। कंडीशन यही होगी बल्ब की, उसकी ब्राइटनेस बहुत ही कम होगी। कम क्यों होगी? क्योंकि कहने को तो लेमन जूस में क्या है, सिट्रिक एसिड है, एसिड है, और एसिडिक सोल्यूशन तो क्या होता है, उसमें बहुत सारे आयंस होते हैं, लेकिन सिट्रिक एसिड के सोल्यूशन में या लेमन जूस सोल्यूशन में ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि सिट्रिक एसिड भी क्या है, एक माइल्ड ईडेबल एसिड है। भाई नींबू खाते हो कि नहीं खाते हो, नींबू का अचार खाते हो कि नहीं खाते हो? आप कर क्या रहे हो नींबू के खाते टाइम या लेमन जूस को पीते टाइम, आप उसके एसिड को, सिट्रिक एसिड को आप अपनी बॉडी में ले रहे हो, कोई नुकसान होता है क्या? नहीं होता है। तो सिट्रिक एसिड एक माइल्ड ईडेबल एसिड है। अगर आप सिट्रिक एसिड को पानी में डालोगे और सपोज आपने 10 मॉलिक्यूल्स डाले हैं सिट्रिक एसिड की, तो हो सकता है कि 10 में से एक या दो मॉलिक्यूल्स क्या हो, अपने आयंस में टूटे, बाकी नहीं टूटते हैं। तो जब आयंस आएंगे ही नहीं सोल्यूशन में ठीक से, अच्छी तरीके से, तो फिर प्रॉपर कंडक्शन कैसे होगा इलेक्ट्रिसिटी का? तो ऑब्वियस सी बात है जो बल्ब है वो कैसा हो जाएगा, डिम हो जाएगा। आई बात समझ में? तो इसको हम क्या बोल रहे हैं, वीक करंट बोल रहे हैं। अब समझ में आया कि वीक करंट क्या होता है? चलो अब यहाँ पे क्या बोला गया है कि when an electric current is passed through vinegar या lemon juice taken in a beaker, then the bulb glows very dimly even when a large battery is applied. Previous session में हमने देखा था कि कभी-कभी क्या होता है कि, अम, प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाने के लिए हम एक सेल की जगह सेल्स का ग्रुप लेते हैं और सेल्स के ग्रुप को ही हम क्या बोलते हैं, बैटरी लेते हैं। तो कभी-कभी हम बोलते हैं कि इस प्रोसेस को या इलेक्ट्रोलाइसिस को करवाने के लिए हम सेल नहीं, हम बैटरी का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे हमने देखा कि हमारा जो बल्ब है, जब हमने विनेगर लिया, विनेगर सोल्यूशन लिया, जब हमने, अ, लेमन जूस सोल्यूशन लिया, तो जो बल्ब है वो बहुत ही डिम हो गया है। तो बल्ब की ब्राइटनेस को बढ़ाने के लिए, उसकी लाइट की ब्राइटनेस को बढ़ाने के लिए हमने क्या करा, लार्ज बैटरी ले ली। लेकिन लार्ज बैटरी से भी कुछ नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि जो चीज़ चाहिए है इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन के लिए, वो चीज़ तो आप दे ही नहीं रहे हो ना, आप आयंस तो दे ही नहीं रहे हो। भाई देखो ऐसा है कि आपको ये लगा होगा कि बल्ब इसलिए लो मतलब, अ, डिम हो गया है क्योंकि उस तक ठीक से इलेक्ट्रिक करंट पहुंच नहीं रहा है, या आप ये बोल सकते हो कि बल्ब इसलिए डिम हो रहा है क्योंकि ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट नहीं पहुंच रहा है। तो ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट को पहुंचाने के लिए आपने क्या करा, सेल की बजाय आपने एक बड़ी बैटरी ले ली। तो बड़ी बैटरी क्या करेगी, ज़्यादा वोल्टेज सप्लाई करेगी। तो आपने ये सोचा कि बल्ब जो है उस तक ज़्यादा करंट पहुंचेगा, लेकिन करंट पहुंचना किसके थ्रू था, लेमन जूस सोल्यूशन या एसिटिक एसिड सोल्यूशन के थ्रू पहुंचना था। अब ये दोनों क्या है, आयंस ही नहीं है इनके पास, तो क्या होगा, बैठ जाएंगे दोनों, थोड़ा बहुत ही करंट जो है ना अपने आयंस के थ्रू ये सप्लाई कर पाएंगे, और थोड़ा बहुत ही करंट कहाँ पहुंचेगा, बल्ब तक पहुंचेगा, और जिसके कारण जो बल्ब है वो एकदम क्या हो जाएगा, उस थोड़े बहुत करंट से जलेगा तो, लेकिन बहुत ही डिम हो जाएगा। तो बड़ी बैटरी यूज कर लो तो भी कोई फायदा नहीं होने वाला उसका। The very dim glowing of bulb indicates that through vinegar and lemon juice conduct electricity, अच्छा sorry, the very dim glowing of bulb indicates that though vinegar and lemon juice conduct electricity but they are weak conductors of electricity. माना कि ये, अ, जो बल्ब है हमारा ये ग्लो कर रहा है, लेकिन क्योंकि ये बल्ब कैसा है, डिम है, इसका मतलब क्या कि लेमन जूस और विनेगर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट तो करवा रहे हैं, लेकिन वो कैसे हैं, वीक कंडक्टर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी के। इतना क्लियर है? चलो आगे हमारे पास क्या है, if a large battery is not used to pass current through vinegar solution या lemon juice then the bulb may not glow at all. जैसा कि मैंने आपको सेशन की स्टार्टिंग में समझाया था, ग्लूकोज वाला एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था ना कि ग्लूकोज के साथ क्या हो रहा है, जब हमने ग्लूकोज सोल्यूशन लिया है एज एन इलेक्ट्रोलाइट तो बल्ब ग्लो कर ही नहीं रहा है। और उस समय मैंने आपको बताया था कि अगर हम इस वेसल में ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह पे विनेगर सोल्यूशन ले लें या लेमन जूस सोल्यूशन ले लें तो भी बल्ब जो है ना ग्लो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि यहाँ पे आपने सिर्फ एक सेल यूज किया है। अभी इस केस में बल्ब आप बोल सकते हो कि ग्लो कर रहा था, भले डिम था लेकिन ग्लो कर तो रहा था। क्यों? क्योंकि आपने एक बड़ी बैटरी का यूज़ किया था। और अब यहाँ से आपसे बोला जा रहा है कि अगर आप एक बड़ी बैटरी का यूज़ नहीं करोगे ना विनेगर सोल्यूशन या लेमन जूस सोल्यूशन के साथ, तो हो सकता है कि बल्ब ग्लो करे ही ना। तो इस केस में ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह पे जब आप एसिडिक विनेगर सोल्यूशन या लेमन जूस सोल्यूशन लोगे तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि लार्ज बल्ब नहीं, यहाँ लार्ज बैटरी नहीं, यहाँ पे तो एक सीधा सा सिंपल सा एक सेल यूज़ किया है। तो ये एक सिंगल सेल इतना सफिशिएंट करंट जो है ना सप्लाई नहीं कर पाएगा कि वो करंट कहाँ तक पहुँचे, बल्ब तक पहुँचे। ऐसा नहीं है, यहाँ पे जब हमारे पास एच सी एल था तो यहाँ पे हमने वही सिंपल एक बल्ब लिया था, लेकिन वो एक ही बल्ब क्या कर रहा था, सॉरी एक ही हमने सेल लिया था, लेकिन वो एक ही सेल क्या कर रहा था, बल्ब को ग्लो करवा रहा था। क्यों? क्योंकि वो जो भी करंट निकाल रहा था सेल, वो पूरा का पूरा पूरा जो करंट है वो एच सी एल सोल्यूशन के थ्रू कहाँ जा रहा था, बल्ब तक जा रहा था। लेकिन यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे ये अकेला एक सिंगल सेल जो भी करंट सप्लाई करेगा किसको, एसिडिक एसिड सोल्यूशन में या you know vinegar या आप बोल सकते हो कि लेमन जूस सोल्यूशन में, वो करंट जाएगा उनके पास, लेकिन वो करंट वहाँ जाकर के रुक जाएगा। क्यों? क्योंकि वो दोनों लेमन जूस सोल्यूशन और विनेगर सोल्यूशन आगे करंट को पहुँचा ही नहीं पाएँगे। तो जब करंट यहाँ तक पहुँचेगा ही नहीं बल्ब तक, तो वो ग्लो कैसे करेगा? तो अगर बड़ी बैटरी हटा दी तो, तो फिर भैया बल्ब ग्लो करने ही नहीं वाला। चलो नेक्स्ट क्या है, and if we take ordinary water, मतलब कि नॉर्मल हमारे घरों में जो नल का पानी होता है, अगर हमने वो ले लिया है in the beaker and pass electricity through it, then the bulb will glow. अब अगर हमने नॉर्मल टैप वाटर या नलके का पानी लिया है और उसको हम इलेक्ट्रोलाइट की तरह यूज़ करेंगे, उसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाएँगे, तो क्या होगा, बल्ब हमारा ग्लो करेगा। When electric current is passed through distilled water, then the bulb will not glow. लेकिन जब हम एक डिस्टिल्ड वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को you know flow करवाना चाहेंगे तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, चलो देखते हैं।
आपको यहाँ पे एक इमेज से समझाने की कोशिश की जा रही है कि आपने इलेक्ट्रोलाइट के तौर पे अभी किसको यूज़ किया है, टैप वाटर, नल के पानी को यूज़ किया है। तो जब इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई किया गया तो जो बल्ब जुड़ा हुआ था वो ग्लो करने लगा, उसमें से रोशनी आने लगी। लेकिन इसी पूरे सेटअप में टैप वाटर को हटा करके जब हम डिस्टिल्ड वाटर लेंगे तो क्या होगा, क्या अब हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है? बिल्कुल भी नहीं। पानी तो दोनों जगह है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे एसिड है और यहाँ पे वाटर है सिंपल, नहीं, यहाँ भी पानी यहाँ भी पानी। फर्क क्या है, ये है टैप वाटर, नल का पानी, और ये है क्या, डिस्टिल्ड वाटर। तो डिस्टिल्ड वाटर के साथ में बल्ब ग्लो नहीं करेगा, नॉर्मल टैप वाटर के साथ, ऑर्डिनरी वाटर के साथ बल्ब ग्लो कर जाएगा। ऐसा क्यों हुआ, चलो वो देखते हैं। टैप वाटर होता क्या है? The water obtained from the various sources like नदी हो गया, तालाब हो गए, है ना, कुएं हो गए, taps etcetera, is not in the purest form. यानी कि नल का जो पानी होता है ना वो प्योरेस्ट फॉर्म नहीं होता है पानी का। It contains many impurities in it, बहुत सारी हम बोलते हैं कि इम्प्योरिटीज़ होती हैं उसमें। These impurities include different salts too. अब नल का पानी जो इलेक्ट्रिसिटी का, you know, electricity को कंडक्ट करवा रहा है, तो वो क्यों करवा रहा है भाई? देखो ऐसा है, जब कोई भी लिक्विड इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाएगा, इसका मतलब क्या कि उस लिक्विड में आयंस होने ही वाले हैं। अगर हमारा नॉर्मल टैप वाटर क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा रहा है, जिसकी वजह से हमारा ये जो बल्ब है ये ग्लो कर रहा है, इसका मतलब क्या कि टैप वाटर में भी क्या है, आयंस है। आयंस कहाँ से आ गए हैं? तो सीधी सी बात है, जो टैप वाटर है वो कोई आप बोल सकते हो कि प्योरेस्ट फॉर्म तो होता नहीं है पानी का, उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ होती हैं, प्लस बहुत सारे क्या होते हैं, सॉल्ट्स भी प्रेजेंट होते हैं उसमें। As a result of these salts, the tap water becomes a good conductor of electricity. अब भाई नमक है, है ना, नमक कहाँ मिला हुआ है, पानी में मिला हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है नमक भी क्या होता है, एक आयनिक कंपाउंड ही तो होता है। याद करो NaCl बताया था ना मैंने आपको, NaCl, तो ये नमक है। नमक हम बोलते हैं कि क्या है, एक आयनिक कंपाउंड है। जैसे आप इसको पानी में डालोगे तो ये Na पॉजिटिव आयंस और क्लोराइड आयंस में ये टूट जाता है। तो सीधी सी बात है, जो हमारे पास टैप वाटर है, नॉर्मल पानी है, उसमें भी बहुत सारे सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं इम्प्योरिटीज़ के फॉर्म में, और ये सॉल्ट्स क्या करते हैं, पानी में जा करके अपने आयंस में टूट जाते हैं, और जैसे ही हम इलेक्ट्रिक करंट इनसे पास करवाते हैं, आयंस फ्लो करने लगते हैं और इलेक्ट्रिक करंट का कंडक्शन हो जाता है, जिसके कारण जो बल्ब है वो ग्लो करने लगेगा। सिंपल। अब यहाँ पे क्या बोला गया है, डिस्टिल्ड वाटर के बारे में बताया गया है कि distilled water, it is the purest form of water and does not contain any kind of impurities in it. Distilled water हम बोलते हैं कि पानी का प्योरेस्ट फॉर्म होता है और उसमें किसी भी तरह की कोई भी इम्प्योरिटीज़ नहीं होती है, यानी कि कोई नमक वमक कुछ नहीं होगा। तो जब नमक ही नहीं होगा तो फिर आयंस कहाँ से आएंगे, और जब आयंस ही नहीं आएंगे तो फिर भाई कैसे जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन होगा, और अगर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं हुआ तो ये बल्ब किस किस, किस you know किस हिसाब से ग्लो करेगा, ग्लो कर ही नहीं पाएगा।
इस तक इलेक्ट्रिक करंट तो पहुंचे तब जाके तो ये ग्लो करेगा, जब पहुंचेगा ही नहीं इलेक्ट्रिक करंट तो बेचारा बैठा रहेगा बिना ग्लो करे, ठीक है। चलिए, तो hence it is a poor conductor of electricity. तो अब आपने अच्छे कंडक्टर्स देख लिए हैं इलेक्ट्रिसिटी के, मेटल्स नहीं, मैं लिक्विड्स की बात कर रही हूँ, है ना, वो वाले लिक्विड्स जो कि अच्छे कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, हमने उनके बारे में पढ़ लिया। जो वीक कंडक्टर्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, जैसे कि lemon juice solution, vinegar solution, उनके बारे में हमने देख लिया। और जो पुअर कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, उनके बारे में भी हमने पढ़ लिया, जैसे कि आपके पास डिस्टिल्ड वाटर आ गया है, ग्लूकोज सोल्यूशन आ चुका है, ठीक है। तो आपने तीनों ही आप बोल सकते हो कि कैटेगरीज के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लिया है, एग्जाम्पल्स भी आपको पता चली गए हैं तीनों ही कैटेगरीज के। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब हम। The current flowing in a circuit is usually detected by using a small electric bulb such as a torch bulb. जैसे कि टॉर्च लाइट में हमारे पास छोटा सा बल्ब होता है ना, वैसा ही हम छोटा सा बल्ब यूज़ करते हैं किस चीज़ के लिए, कि सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है या नहीं, उस चीज़ को डिटेक्ट करने के लिए। तो the current flowing in a circuit is usually detected by एक छोटा सा electric bulb. When an electric current flows through a bulb, then due to the heating effect of current, the filament of bulb gets heated to a high temperature, becomes, uh, ये रेड हॉट होना चाहिए, ठीक है ना, एंड रेड हॉट या चलो वाइट हॉट भी आप लिख सकते हो, and glows to produce light. देखो ऐसा है कि हमारा जो इलेक्ट्रिक करंट है ना, वो बहुत ही मल्टी टैलेंटेड होता है। अब एक टैलेंट मैं आपको उसका बता देती हूँ और अगला टैलेंट आपको कुछ ही देर में पता चल जाएगा। एक टैलेंट क्या है कि जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है ना, तो उसके फ्लो होने से एक हीट प्रोड्यूस होती है। अगर विश्वास ना हो तो आपने ये ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा कि सपोज़ आप एक घंटे से अपना फ़ोन चार्ज कर रहे हो या लैपटॉप चार्ज कर रहे हो या सपोज़ आप अपना कंप्यूटर ही क्या कर रहे हो, चला रहे हो एक घंटे से लगातार, तो चलाते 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 कई बार आप ये रियलाइज़ करोगे कि जैसे ही आप फ़ोन का चार्जर हटाना हटाओगे आप, तो जैसे ही आप चार्जर छुओगे आपको ये रियलाइज़ होगा कि यार चार्जर क्या हो चुका है, गर्म हो चुका है। यही नहीं, जो लैपटॉप जो फ़ोन आप चार्ज कर रहे होगे वो फ़ोन भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। ऐसा क्यों भाई? हमने सिंपली अपने फ़ोन को चार्जिंग पे लगाया था। सपोज़ हमारे फ़ोन की बैटरी बहुत ही कम हो गई थी, ज़ीरो परसेंट हो गई थी, अब तो उसको चार्ज करना ही पड़ेगा ना, स्विच ऑफ हो गया हमारा फ़ोन। तो जब हम उसको एक घंटे के लिए कंटिन्यूसली चार्ज कर रहे हैं, उस टाइम में हम उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि यूज़ करते करते फ़ोन गर्म हो जाता है, लेकिन अभी तो हम यूज़ कर ही नहीं रहे हैं, अभी तो हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, अपने फ़ोन को चार्ज कर रहे हैं, सिंपल चार्ज कर रहे हैं। इस सिंपल चार्जिंग से भी क्या होता है, जो चार्जर है वो गर्म हो जाएगा और जो फ़ोन आप चार्ज कर रहे हो वो भी गर्म हो जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि लगातार एक घंटे से उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। चार्जिंग मतलब क्या, इलेक्ट्रिक करंट जा रहा है उसमें। तो इलेक्ट्रिक करंट जा किसमें रहा है, फ़ोन में जा रहा है। किसके थ्रू जा रहा है, तो चार्जर के थ्रू जा रहा है। तो जिसमें जा रहा है और जिसके थ्रू जा रहा है, दोनों चीज़ें क्या हो जाएंगी, गर्म हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो हीट प्रोड्यूस होती है। सिमिलरली अब ये चीज़ आपको करके नहीं देखनी है, ये मैं आपको बता दे रही हूँ, है ना, तो आप उस चीज़ को मान जाओ। देखो चार्जर वाला एक ऐसा केस है जो कि आप पता कर सकते हो, है ना। एक घंटे के लिए लगातार अपना फ़ोन आप चार्ज करो, फिर छू के देखो, गर्म आपको लगेगा। बहुत गर्म भी नहीं कि सीधा ऑमलेट आप उस पर बना लो, नहीं, थोड़ा बहुत गर्म आपको ज़रूर लगेगा। एक और मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ जो कि आपको करना नहीं है, सिर्फ सुनना है और समझना है और मान लेना है। हमारे जो बल्ब होते हैं, ये जो ट्यूबलाइट होती है, अगर आप उनको लगातार दो से तीन या चार घंटे तक ऑन रखोगे तो बल्ब भी क्या हो जाएगी, जो ट्यूबलाइट है, जो बल्ब है, वो दोनों क्या हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि लगातार तीन से चार घंटे तक उन पे क्या पहुंच रहा है, इलेक्ट्रिक करंट पहुंच रहा है। तो इलेक्ट्रिक करंट की सप्लाई से जहाँ जहाँ इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुआ है वहाँ वहाँ पे क्या हो जाती है, हीट प्रोड्यूस हो जाती है। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि हमारे सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है नहीं, इसको पता करने के लिए हम छोटे से बल्ब का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। बल्ब में ऐसा क्या होता है, तो बेसिकली उसमें प्रेजेंट होते हैं फिलामेंट, है ना। और ये फिलामेंट किसके बने होते हैं, टंगस्टन के बने होते हैं, जो कि एक एलिमेंट ही होता है, ठीक है। तो टंगस्टन के यहाँ पे दो बहुत ही बारीक से फिलामेंट प्रेजेंट होते हैं हमारे एक नॉर्मल बल्ब में। तो जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है बल्ब में, ये इलेक्ट्रिक करंट कहाँ जाता है, टंगस्टन के इन फिलामेंट्स पे जाता है। और फिलामेंट्स पे जा करके ये जो करंट है ये क्या करता है, एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। या आप ये भी बोल सकते हो कि जैसे ही टंगस्टन के फिलामेंट्स में, बल्ब के फिलामेंट्स में इलेक्ट्रिक करंट गया, हीट प्रोड्यूस हुई, और इसी हीट के कारण जो दोनों ही हमारे फिलामेंट्स होते हैं बल्ब के, टंगस्टन के फिलामेंट्स, ये क्या हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। और गर्म होते होते आप बोल सकते हो कि वाइट हॉट, या आप बोल सकते हो कि मतलब गर्म हो जाते हैं। और जहाँ वो गर्म हुए वहाँ समझ लो उनने ग्लो करना शुरू कर दिया, और उनके ग्लो से ही हम बोलते हैं कि बल्ब से लाइट आने लगती है या रोशनी आने लगती है। आई बात समझ में? तो जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है बल्ब में, then due to the heating effect of current the filament of the bulb gets heated to a high temperature. और ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत ही टेम्परेचर होता है, नहीं, बहुत बढ़िया टेम्परेचर होता है। भाई सीधी सी बात है। अब आप बोलोगे कि मैम हम टंगस्टन के ही फिलामेंट्स क्यों यूज़ कर रहे हैं, कुछ और क्यों नहीं यूज़ करते हैं? इसलिए क्योंकि टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। मेल्टिंग पॉइंट क्या, एक ऐसा टेम्परेचर जिस पे आकर के जो चीज़ें हैं वो मेल्ट होने लगे। फॉर एग्जांपल जो हमारी बर्फ़ है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे आकर के पानी में मेल्ट होने लगती है। वैसे ही किसी भी चीज़ का, हर एक चीज़ का क्या होता है, एक मेल्टिंग पॉइंट होता है।
टंगस्टन के लिए हम बोलते हैं कि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो काफ़ी हाई होता है, यानी कि आप इसमें कितना भी इलेक्ट्रिक करंट भेज दो, उस इलेक्ट्रिक करंट से कितनी भी हीट प्रोड्यूस क्यों ना हो जाए, इसका टेम्परेचर कितना ही बढ़ क्यों ना जाए, ये मेल्ट नहीं होता है। नॉर्मल अगर हम किसी दूसरे मेटल को यूज़ करें बल्ब के फिलामेंट्स को बनाने के लिए, तो वो मेटल क्या करेगा, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो से जो भी हीट निकलेगी उस हीट से वो पिघल जाएगा, तो बल्ब आपका ख़राब हो जाएगा, है ना। उससे क्या मतलब है, तो इसलिए हम टंगस्टन का यूज़ करते हैं सोच समझ के, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है। तो लगातार अगर आप पाँच से छः घंटे के लिए कोई बल्ब को ऑन करके रख रहे हो तो भी वो ख़राब नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उस पाँच से छः घंटे के दौरान जो भी इलेक्ट्रिक करंट गया है, उससे जो भी हीट प्रोड्यूस हुई है, उस हीट से जो टंगस्टन के जो फिलामेंट्स होते हैं ना, वो मेल्ट नहीं होते हैं, क्योंकि उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ही ज़्यादा होता है। ये बहुत ही हाई टेम्परेचर पे जा कर के मेल्ट होते हैं, ठीक है। तो सीधी सी बात है, bulb gets heated to a high temperature, becomes white hot and glows to produce light, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं अब। When the current flowing through a circuit is large, the heating effect is large, due to which the bulb glows brightly. जब आप बोल सकते हो कि देखो भाई ऐसा है कि बल्ब ग्लो क्यों कर रहा है, क्योंकि वो उसके जो फिलामेंट्स हैं वो हीट हो रहे हैं, ठीक है ना। हीटिंग के कारण ही जो फिलामेंट है वो ग्लो करते हैं और बल्ब से रोशनी आ जाती है। बल्ब के फिलामेंट्स आप बोल सकते हो कि गर्म क्यों हो रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर इलेक्ट्रिक करंट जा रहा है। तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रिक करंट जाएगा बल्ब के फिलामेंट्स में, उतने ही वो गर्म होंगे, और जितने वो गर्म होंगे वो उतना ग्लो करेंगे, और जितना वो ग्लो करेंगे जितना ज़्यादा, उतना ही वो ब्राइटली शाइन करने वाले हैं। And when the current flowing through a circuit is small, the heating effect is also small, due to which the bulb glows dimly. और अगर सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा फ्लो नहीं हो पा रहा है, थोड़ा बहुत ही हो रहा है, तो जिसके कारण इस थोड़े से इलेक्ट्रिक करंट के कारण जो हीटिंग इफेक्ट आएगा वो भी कैसा होगा, स्मॉल ही होगा। और अगर हीटिंग इफेक्ट स्मॉल है तो जो बल्ब के फिलामेंट्स होंगे वो ग्लो तो करेंगे लेकिन इतने प्रॉपरली ग्लो नहीं करेंगे, जिसके कारण बल्ब की लाइट क्या हो जाएगी, उसकी ब्राइटनेस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, बल्ब बेसिकली डिम हो जाएगा। If however the current flowing through the circuit is too weak, then the heating effect produced by the current in the filament is too little, due to which the filament does not get heated sufficiently and hence the bulb does not glow at all. और अगर सर्किट में बहुत ही Weak Current Flow हो रहा है तो इस Weak Current के कारण क्या होगा, जो हीटिंग इफेक्ट है वो भी हम बोलते हैं कि बहुत ही छोटा सा होगा, वेरी लिटिल होगा, जिसके कारण जो फिलामेंट है बल्ब का वो ग्लो करेगा ही नहीं, है ना, वो बेसिकली गर्म हो ही नहीं पाएगा।
फिलामेंट तभी ग्लो करता है, तभी बल्ब से रोशनी आती है जब फिलामेंट गर्म हो। अब यहाँ पे तो हम बोल रहे हैं कि करंट ही थोड़ा सा जा रहा है, जिसके कारण हीटिंग इफेक्ट काफ़ी कम है, और इस कम हीटिंग इफेक्ट के कारण जो बल्ब के फिलामेंट्स हैं वो गर्म हो ही नहीं पाएंगे। और अगर वो ठीक से गर्म, गर्म होंगे नहीं, है ना, सफिशिएंटली गर्म नहीं हो पा रहे हैं, तो अगर वो सफिशिएंटली गर्म नहीं होंगे तो फिर वो ग्लो नहीं करेंगे और बल्ब से बिल्कुल भी रोशनी नहीं आने वाली है। नेक्स्ट क्या है? The current in the circuit may be weak if the electrical conductivity of the liquid we are testing is very low. Obvious सी बात है, सर्किट में करंट हम बोल रहे हैं कि बहुत ही वीक होगा। क्यों? क्योंकि जिस लिक्विड की हम इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को आ, आप बोल सकते हो कि पता टेस्ट करना चाह रहे हैं, अगर उस लिक्विड की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कैसी है, काफ़ी लो है, तो फिर सर्किट में जो करंट होगा वो भी कैसा होगा, बहुत ही वीक होगा। So if we test a liquid having very low electrical conductivity by using a torch bulb in the circuit, then the bulb may not glow at all due to too weak current flowing through it. अब हमारी गलती नहीं है, हमने तो एक ऐसा लिक्विड लिया है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाता है। हाँ, वो बात अलग है कि उस लिक्विड की जो कंडक्टिविटी है वो कैसी है, थोड़ी आप बोल सकते हो कि कमी है, लो ही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने जो है ना बिल्कुल ही नॉन कंडक्टिंग लिक्विड लिया है। लिया है हमने कंडक्टिंग लिक्विड ही लिया है। फॉर एग्जाम्पल हम विनेगर सोल्यूशन या लेमन जूस का सोल्यूशन ले रहे थे ना, तो माना कि वो कैसे हैं, उनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कम है क्योंकि उनके पास नंबर ऑफ आयंस कम है, लेकिन कम से कम कंडक्टिंग तो है ना। तो होगा क्या, अगर हम ऐसे लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स को क्या करेंगे, आ, उनकी बेसिकली उनकी कंडक्टिविटी को टेस्ट करने के लिए हम सर्किट में क्या यूज़ करेंगे, टॉर्च का बल्ब यूज़ करेंगे। तो टॉर्च का जो बल्ब होगा ना वो कभी भी ग्लो नहीं करने वाला है। क्यों? क्योंकि अगर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसी लिक्विड की कम है तो सर्किट में करंट कम फ्लो होगा और इतने कम करंट से हीटिंग इफेक्ट बहुत कम निकलेगा, जिसके कारण टॉर्च बल्ब के जो फिलामेंट्स हैं वो सफिशिएंटली गर्म नहीं हो पाएंगे, और अगर वो सफिशिएंटली गर्म नहीं हुए तो वो ग्लो नहीं करेंगे, और अगर वो ग्लो नहीं करे इसका मतलब क्या कि बल्ब जलेगा ही नहीं। अब बल्ब का ना जलना या बल्ब का ग्लो ना, ना करना एक अलग ही कहानी बता रहा है। कैसे? जैसे कि हमने ग्लूकोज सोल्यूशन लिया एज एन इलेक्ट्रोलाइट और हम क्या कर रहे हैं, विनेगर सोल्यूशन ले रहे हैं एज एन इलेक्ट्रोलाइट, दोनों में क्या हो रहा है, बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ये आ जाएगा ना कि विनेगर सोल्यूशन भी क्या है, नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है। जैसे कि ग्लूकोज एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है, वैसे ही विनेगर सोल्यूशन भी क्या है, एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड ही है, जबकि ऐसा नहीं है, वो कंडक्शन करवा रहा है लेकिन इतना कम करवा रहा है कि बल्ब उस चीज़ को डिटेक्ट नहीं कर रहा है। तो ग्लूकोज सोल्यूशन के साथ आप बोल सकते हो कि एक अलग समस्या है। अलग समस्या क्या है कि ग्लूकोज सोल्यूशन के पास आयंस ही नहीं है।
अब जब भैया आयंस ही नहीं होंगे तो फिर इलेक्ट्रिक करंट को कौन कंडक्ट करवाएगा? और अगर इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हुआ ही नहीं है तो उस पूरी प्रोसेस में जो आपने इलेक्ट्रिक बल्ब लगा करके रखा है, जो टॉर्च बल्ब आपने लगा करके रखा है, उस तक इलेक्ट्रिक करंट पहुंचेगा ही नहीं। और अगर करंट नहीं पहुंचेगा बल्ब तक तो फिर बल्ब कभी भी ग्लो नहीं करने वाला। तो जब हम ग्लूकोज सोल्यूशन को एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह यूज़ करते हैं प्रोसेस में, तो बल्ब कभी भी ग्लो नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि ग्लूकोज सोल्यूशन के पास में आयंस होते ही नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन वहाँ पे होगा ही नहीं, तो बल्ब ग्लो करेगा ही नहीं। लेकिन थैंकफुली ये सिचुएशन हमारे विनेगर सोल्यूशन के साथ नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? भाई विनेगर सोल्यूशन है क्या? विनेगर में क्या होता है? एसिटिक एसिड होता है कि नहीं होता है? तो इस एसिटिक एसिड को हमने क्या करा है? पानी में डाला है। जैसे ही विनेगर का एसिटिक एसिड पानी में जाएगा वो अपने आयंस में टूट जाएगा, डिसएसोसिएट हो जाएगा। लेकिन हाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर हम पानी में 10 मॉलिक्यूल्स डाल रहे हैं एसिटिक एसिड के, तो 10 में से 2 या 3 मॉलिक्यूल्स क्या करेंगे, अपने आयंस में टूट जाएंगे, बाकी के मॉलिक्यूल्स वैसे के वैसे रहेंगे। तो विनेगर को पानी में डालने के बाद आयंस बने तो हैं, लेकिन वो नंबर ऑफ आयंस ज़्यादा नहीं है। अब जब नंबर ऑफ आयंस ज़्यादा होंगे ही नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी का जो कंडक्शन है वो प्रॉपरली होगा ही नहीं। तो सपोज हमने क्या करा है, हमने विनेगर सोल्यूशन को एक इलेक्ट्रोलाइट के तौर पे लिया है और हम ये चाह रहे हैं कि ये विनेगर ऐसे, ये जो विनेगर का सोल्यूशन है ये क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवाए। तो विनेगर या आप बोल सकते हो कि एसिडिक एसिड का जो सोल्यूशन होगा ना, वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगा कि भाई उसके पास जितने भी नंबर ऑफ आयंस हैं उन नंबर ऑफ आयंस से वो क्या करे, इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा दे। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन तो होगा लेकिन उतना बढ़िया नहीं हो पाएगा, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट सर्किट में आगे बढ़ेगा तो, लेकिन वो इलेक्ट्रिक करंट सफिशिएंट नहीं होगा। इसका मतलब क्या कि उस पूरी प्रोसेस में जो हमने छोटा सा टॉर्च बल्ब यूज़ किया है, उस बल्ब तक, टॉर्च बल्ब तक सफिशिएंट इलेक्ट्रिक करंट नहीं पहुंचेगा। और अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर बल्ब तक सफिशिएंट इलेक्ट्रिक करंट नहीं पहुंचे तो क्या होता है। देखो यहाँ पे, if however the electric sorry the current flowing through the circuit is too weak, अगर सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा है वो काफ़ी कम है, तो हीटिंग इफेक्ट जो प्रोड्यूस होता है बाय द करंट वो कैसा होगा, वो भी बहुत ही कम होगा, जिसके कारण बल्ब के जो फिलामेंट्स हैं वो सफिशिएंटली हीट नहीं हो पाएंगे। तो बेचारे विनेगर सोल्यूशन ने या एसिडिक एसिड सोल्यूशन ने कोशिश तो बहुत करी थी अपने गिने चुने आयंस के थ्रू कि वो इलेक्ट्रिक करंट को क्या करे, कंडक्ट करवाएं। करंट पहुंचा भी बल्ब तक, टॉर्च बल्ब तक, लेकिन वो इतना सफिशिएंट नहीं था कि you know हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा हो, जिसके कारण बल्ब के जो फिलामेंट्स होंगे वो सफिशिएंटली गर्म नहीं हो पाएंगे। और अगर वो गर्म नहीं हुए इसका मतलब क्या कि बल्ब ग्लो कभी नहीं करने वाला। तो यहाँ पे विनेगर सोल्यूशन में जो बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है ना, तो उसका ग्लो ना करना हमें गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है। एक बिल्कुल ही आप बोल सकते हो कि एब्सोल्युटली गलत इन्फॉर्मेशन हमको ये मिल गई कि भाई बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि इस प्रोसेस में जो भी आपने इलेक्ट्रोलाइट लिया है वो दरअसल इलेक्ट्रोलाइट है ही नहीं, वो एक कंडक्टिंग लिक्विड है ही नहीं, वो तो एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है, जस्ट लाइक ग्लूकोज सोल्यूशन, जबकि ऐसा नहीं है। विनेगर सोल्यूशन एक है कंडक्टिंग लिक्विड, वो एक इलेक्ट्रोलाइट है। लेमन जूस भी हम बोल रहे हैं कि लेमन जूस का सोल्यूशन भी क्या है, एक कंडक्टिंग लिक्विड है। विनेगर का सोल्यूशन भी क्या है, एक कंडक्टिंग लिक्विड है। माना कि बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर बल्ब ग्लो नहीं करेगा तो वो सोल्यूशन क्या बन जाएगा, नॉन कंडक्टिंग लिक्विड बन जाएगा, ऐसा नहीं है। तो कुल मिलाकर के समस्या तो अभी भी वही की वही है कि जो टॉर्च बल्ब है वो क्या हो चुका है, फेल हो चुका है। मतलब कि if we test a liquid having very low electrical conductivity, भाई ये जो मैंने आपको एग्जांपल दिया है विनेगर सोल्यूशन का और लेमन जूस सोल्यूशन का, तो ये डेफिनेटली कंडक्टिंग लिक्विड्स तो हैं, लेकिन इन लिक्विड्स की जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है वो कैसी है, काफ़ी कम है। तो ऐसी लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स को जब आप टेस्ट करते हो, कैसे, एक टॉर्च बल्ब का यूज़ करके अपने सर्किट में, तो बल्ब जो है ना ग्लो करता ही नहीं है, जिसके कारण due to too weak current flowing through it. तो बेसिकली मतलब बल्ब में हम बोल रहे हैं कि बहुत ही कम करंट फ्लो हो रहा है, जिसके कारण बल्ब ग्लो करेगा ही नहीं। तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में यही चीज़ आ जाएगी, अच्छा कि बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या कि डेफिनेटली जो हमने लिक्विड लिया है वो इलेक्ट्रोलाइट नहीं है, वो एक नॉन कंडक्टिंग लिक्विड है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवा ही नहीं रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। इसका मतलब क्या कि लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स को जब आप टेस्ट करोगे सर्किट में बल्ब लगा करके, तो वहाँ पे बल्ब ग्लो नहीं करेगा, यानी कि जो टॉर्च बल्ब आपने लिया है ना वो लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाले लिक्विड्स की कंडक्टिविटी को टेस्ट करने के लिए क्या होता है, फेल हो जाता है, बल्ब का वहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते हैं। फिर अब क्या करें, कुछ ना कुछ तो इंतजाम करना पड़ेगा, जुगाड़। क्या करेंगे जुगाड़? So a torch bulb can not be used to detect weak electric current flowing through a liquid in a circuit. यानी कि अगर आपने सर्किट में लिक्विड तो लिया है लेकिन वो कैसा है, वीक, या आप ये भी बोल सकते हैं कि वो क्या है, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, है ना, वो एक लो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वाला लिक्विड है, और ऐसे लिक्विड को लेकर के आप क्या कर रहे हो, सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट को डिटेक्ट करवाना चाह रहे हो, तो फिर टॉर्च बल्ब काम नहीं आने वाला है। The weak electric current flowing through liquids having low electrical conductivity can be detected in two ways. अब दो तरीके आ जाते हैं आपके सामने जिसके थ्रू आप सर्किट में Weak Current को डिटेक्ट कर सकते हो। कौन से हैं वो दो तरीके? By using LED. LED का यूज़ कर लो। एलईडी क्या होती है, फुल फॉर्म क्या होता है, लाइट एमिटिंग डायोड। और दूसरा तरीका क्या है, by using a compass surrounded by turns of circuit wires. तो बेसिकली आप बोल सकते हो कि इन दोनों तरीकों का यूज़ करके आप वीक करंट को जो कि सर्किट में दौड़ रहा है उसको आप सक्सेसफुली डिटेक्ट कर सकते हो। कैसे? तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, एलईडी की, लाइट एमिटिंग डायोड। ठीक है, ये बेसिकली कुछ इस तरीके के दिखते हैं। ये तो बहुत सारे आपके पास एलईडी आ गए हैं, ये एक अलग एलईडी है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ठीक है ना। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा एक छोटा सा बल्ब, बल्ब क्या, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि कलरफुल यू नो स्ट्रक्चर्स होते हैं, प्लास्टिक के बने होते हैं, और यहाँ पे आपको उसके दो फिलामेंट्स नज़र आते हैं, एक छोटा होता है और एक लंबा होता है ना। देखो ये वाला छोटा है ना, ये वाला, ये वाला लम-, छोटा है और ये वाला लंबा है, ये छोटा है, ये लंबा है। तो आपको यहाँ पे कई सारे क्या दिखाई दे रहे हैं, एलईडी दिखाई दे रहे हैं। We can use LED या light emitting diode, full form है इसका, in place of a torch bulb for detecting weak electric current passing through a liquid. तो हम टॉर्च बल्ब की जगह पे क्या करने वाले हैं, एलईडी यूज़ करने वाले हैं। क्यों? LED is a semiconductor device which glows even when a very weak current passes through it. यानी कि एलईडी क्या है, एक सेमीकंडक्टर डिवाइस होता है जो कि ग्लो करता है कब, even when a very weak current is pass through it. देखो ऐसा है कि बल्ब को ग्लो करवाने के लिए आपको करंट का जो ज़्यादा हीटिंग इफेक्ट है वो चाहिए है। जब हीटिंग इफेक्ट ज़्यादा होता है तभी उसके जो फिलामेंट है वो you know गर्म होते हैं, और गर्म होने के बाद में वो क्या करते हैं, ग्लो करते हैं। लेकिन जब हम टॉर्च बल्ब की जगह पे क्या यूज़ करते हैं, एलईडी यूज़ करते हैं, तो एलईडी में आप बोल सकते हो कि अगर सर्किट में या एलईडी में अगर कम करंट भी फ्लो हो रहा है तो वो उस कम करंट के कारण भी क्या करेगा, ग्लो करेगा। LEDs can be used to detect weak currents since their filament does not require much temperature to glow. अब कहने को तो फिलामेंट्स तो एलईडीज़ के भी हैं, तो फिर एलईडी को आप बोल सकते हो कि एलईडी क्यों जो है ना हम टॉर्च बल्ब को की जगह पे यूज़ कर सकते हैं वीक करंट को डिटेक्ट करने के लिए, वो इसलिए क्योंकि एलईडी के जो फिलामेंट्स होते हैं ना उनको ज़्यादा टेम्परेचर नहीं चाहिए होता है गर्म होने के लिए, उनको ज़्यादा हीट एनर्जी नहीं चाहिए होती है गर्म होने के लिए। थोड़ा बहुत भी अगर करंट उन तक पहुंच रहा है तो उस थोड़े बहुत करंट से जो भी हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस हुआ है उस हीटिंग इफेक्ट से एलईडी के जो फिलामेंट्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे, और जैसे ही वो गर्म होंगे वो ग्लो करना शुरू कर देंगे। तो हाँ, वीक करंट्स को सर्किट में डिटेक्ट करने के लिए टॉर्च बल्ब की जगह पे आप क्या यूज़ करो, एलईडी यूज़ करो, वरना तो आप हमेशा इसी कंफ्यूजन में रहोगे कि जो आपने सर्किट में लिक्विड यूज़ किया है वो कैसा है, नॉन कंडक्टिंग है, ग्लूकोज सोल्यूशन की जगह की तरह, जबकि ऐसा बिल्कुल भी सही नहीं है। चलिए, तो LEDs can be used to detect weak currents since their filament does not require much temperature to glow.
Now they can they have two terminals called anode and cathode. The length of anode lead is slightly longer. तो बेसिकली आपके पास जो एलईडी है उसके जो दो फिलामेंट्स होते हैं, आप उनको you know उनके जो एंड्स होते हैं आप उनको क्या बोल सकते हो, टर्मिनल्स बोल सकते हो, और वो दो होते हैं, कौन कौन से, एनोड और कैथोड। एनोड की जो लंबाई होती है, एनोड लीड की जो लंबाई होती है वो कैसी होती है, लॉन्गर होती है then the cathode lead and is always connected to positive terminal of the battery. तो जैसे मैं आपको बता रही थी कि हमारा जो एनो, जो हमारे पास एलईडी है, ठीक है ना, ये आपके पास जो एक एलईडी है तो उसमें आपको दिखाई दे रहा होगा इसके दो फिलामेंट्स होते हैं। आप इन दो फिलामेंट्स को क्या बोल सकते हो भाई, एनोड और कैथोड को भी बोल सकते हो, है ना। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि एनोड की जो लंबाई होती है वो कैथोड से ज़्यादा होती है। तो ये जो लंबा वाला फिलामेंट है ना, ये क्या होगा, एलईडी का एनोड होगा। लंबा वाला फिलामेंट इज एनोड, और जो छोटा वाला फिलामेंट है वो क्या है, कैथोड है। और इन्फॉर्मेशन, एक और इन्फॉर्मेशन दी गई है कि जो लंबा वाला फिलामेंट है, जो एनोड है, वो हमेशा हम बोलते हैं कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ ही क्या होता है, कनेक्टेड होता है। तो जब भी हम एलईडी को टॉर्च बल्ब की जगह पे यूज़ कर रहे हैं, उसको रिप्लेस कर रहे हैं टॉर्च बल्ब को एलईडी से, तो जो कनेक्शन है वो बिठाना प्रॉपरली ज़रूरी होता है। तो ये आपने एलईडी यूज़ कर ली है, ठीक है, ये क्या है, उसका लंबा वाला फिलामेंट है। अब आप बोलोगे कि मैम इस वाले डायग्राम में तो हमको दोनों ही फिलामेंट्स बराबर दिख रहे हैं। ध्यान से देखो, ये वाला जो फिलामेंट है वो कैसा है, बेंट है, मुड़ा हुआ है। जब आप इसको पकड़ करके सीधा करोगे तो डेफिनेटली ये क्या हो जाएगा, दूसरे वाले से लंबा हो जाएगा। तो जो लंबा वाला आप बोल सकते हो कि फिलामेंट है वो क्या है, एनोड है, और इस एनोड को हमेशा देखो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से ही जोड़ा गया है। और जो दूसरा वाला फिलामेंट है जिसको कि आप कैथोड बोल रहे हो, उस कैथोड को हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ेंगे। On the hand, on the other hand, cathode lead is shorter and is connected to the negative terminal of the battery. यहाँ पे on the other hand लिख लेना, ठीक है। On the other hand जो कैथोड लीड है वो कैसी है, छोटी होती है लंबाई में और बैटरी के हमेशा नेगेटिव टर्मिनल से ही जोड़ी जाती है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब हम। We can also detect weak electric current flowing through a liquid by using a compass by making use of magnetic effect of current. अब देखो, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था इसी सेशन में कि हमारा जो इलेक्ट्रिक करंट है वो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होता है। एक टैलेंट मैंने आपको बताया था कि जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो वो क्या करता है, एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। जहाँ भी वो फ्लो होगा वो चीज़ क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी। अब एक और उसका मैं आपको टैलेंट बताती हूँ कि जब भी इलेक्ट्रिक करंट किसी चीज़ से फ्लो होता है ना, तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि you know magnetic field produce हो जाती है। जब आप क्लास नाइन्थ में जाओगे तो आप इस चीज़ को, इनफैक्ट जब आप क्लास टेंथ में जाओगे, है ना, तो फिजिक्स के अंदर, अभी तो हम कहने को केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, लेकिन नाइन्थ और टेंथ में जाकर के ये पार्ट हम बोलते हैं कि फिजिक्स में आ जाता है कि अगर एक वायर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा होता है ना, तो जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट उस वायर में फ्लो होगा, अब वो वायर जो है एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। और ये मैग्नेट क्योंकि आपके पास आ गया है तो इस मैग्नेट की क्या होगी, एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। और इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर आप कोई सच का कोई दूसरा मैग्नेट लेकर के आप आ जाओ ना, तो उसमें क्या होने लगेगा, डिफ्लेक्शन होने लगेगा। कंपास आपने देखा होगा भाई, आज के टाइम पे तो हमारा गूगल मैप है, कहीं भी जाना हो डायरेक्शन वगैरह बताने के लिए, नेविगेशन के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। पहले के टाइम पे ऐसा नहीं होता था। इनफैक्ट हम बोल रहे हैं कि आज के टाइम पे भी जो आप बोल सकते हो कि पानी में जो भी ट्रांसपोर्टेशन होता है उसमें तो आज भी डायरेक्शन को पता करने के लिए कंपास वगैरह का ही जो है ना यूज़ किया जाता है। तो कंपास में हम बोलते हैं, जैसे कि ये आपका एक कंपास है, इसमें हम बोलते हैं कि अच्छे से बनाते हैं, ये क्या है आपका एक कंपास है, इसमें हम बोलते हैं कि डायरेक्शंस मार्क्ड होते हैं, नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ वगैरह, ठीक है। इसके अलावा इसमें क्या होती है, एक पतली सी नीडल भी होती है कुछ इस तरीके की, है ना। अगर आपने कभी ध्यान से देखा हो कंपास को, तो उसमें हम बोलते हैं कि ऐसी एक नीडल भी होती है। ये बेसिकली नीडल क्या होती है, ये एक मैग्नेटिक नीडल होती है, ठीक है। ये क्या होती है, एक मैग्नेटिक नीडल होती है। तो बेसिकली होगा क्या, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब भी हम किसी भी वायर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट को पास करवा रहे हैं तो इलेक्ट्रिक करंट के पैसेज से वो वायर जो है ना वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है। इसका मतलब क्या कि अगर उस वायर से हम इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाना बंद कर देंगे तो क्या वो दोबारा से नॉर्मल एक वायर हो जाएगा? हाँ बिल्कुल, एक वायर मैग्नेट तभी बना है जब उसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा, और जहां आप इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो करना बंद कर दोगे वहां मैग्नेटिज्म हम बोलते हैं कि ख़त्म हो जाएगा। अब जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर में भी समझाया है, जब हम कॉन्टैक्ट और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस के बारे में पढ़ रहे थे कि हर मैग्नेट की क्या होती है, एक मैग्नेटिक फील्ड होती है जिसके अंदर रह करके ही वो क्या कर सकता है, अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स लगा सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर मेरे पास ये एक मैग्नेट है और मुझे पता है कि मैग्नेट क्या करेगा, लोहा या जो लोहे की चीज़ें हैं उनको अट्रैक्ट करने वाला है, ठीक है। तो मेरे हाथ में एक तरफ क्या है, एक मैग्नेट है, ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा ही है, और दूसरे हाथ में मेरे पास क्या है, सपोज लोहे की कुछ कीलें हैं। तो आपको क्या लगता है, अगर मैं मैग्नेट और कीलों को इतने दूर दूर रखूंगी तो क्या तब भी मैग्नेट जो है ना लोहे की कीलों को अट्रैक्ट करने वाला है? बिल्कुल भी नहीं। जब तक मैं मैग्नेट और आयरन नेल्स के बीच में एक प्रॉपर डिस्टेंस ना बना दूं तब तक मैग्नेट इन लोहे की कीलों के ऊपर अपना अट्रैक्टिव फोर्स नहीं लगा पा सकता है। तो जिस रेंज के अंदर मैग्नेट क्या करे, लोहे की चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाए या लोहे की चीज़ों के ऊपर अपना अट्रैक्टिव फोर्स लगा पाए, जिस रेंज के अंदर वो रेंज ही क्या कहलाती है, मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड कहलाती है। तो सीधी सी बात है, जब एक वायर के थ्रू Electric current, अच्छा ये तो मैंने आपको ब-, किसकी बात बताई है, अट्रैक्टिव फोर्स की बात बताई है। अब हम रिपल्सिव फोर्स की भी बात करते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास दो मैग्नेट्स हैं, हम सबको पता है कि मैग्नेट के जो दो, मतलब दो मैग्नेट्स के जो अपोजिट पोल्स होते हैं वो क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, और जो, अ, सेम पोल्स हैं वो क्या करते हैं, रिपल करते हैं। तो अगर मेरे पास एक मैग्नेट है और उसके सामने मैं कोई एक दूसरा मैग्नेट लेकर के आऊँ और दोनों के ही मैं क्या कर रही हूँ, सेम पोल्स को सामने लेकर के आ रही हूँ, तो आपको क्या लगता है, एक मैग्नेट ये है, दूसरा मैग्नेट ये है, तो, तो क्या इन दोनों के बीच में जब इतना सारा गैप होगा तो क्या तब भी इनके बीच में फोर्स ऑफ रिपल्शन लगेगा? बिल्कुल भी नहीं। फोर्स ऑफ रिपल्शन तभी लगेगा जब दोनों ही मैग्नेट्स क्या होंगे, एक प्रॉपर डिस्टेंस में आएंगे। या आप ये बोल सकते हो कि ये वाला जो मैग्नेट है ना, ये दूसरे वाले मैग्नेट के ऊपर तभी रिपल्सिव फोर्स लगाएगा जब ये वाला मैग्नेट इस वाले मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आएगा। तो जब तक कि आप बोल सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड क्या है किसी भी मैग्नेट की, एक उसका इलाका है कि जब तक कोई भी चीज़ मैग्नेट के इलाके में नहीं आएगी तब तक मैग्नेट उसके ऊपर ना अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा ना रिपल्सिव फोर्स लगाएगा। तो हमने यहाँ पे हु-, अ, बोला क्या कि सपोज एक वायर के थ्रू क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, तो जो वायर है ना वो एक मैग्नेट बन जाएगा। तो अगर वो एक मैग्नेट है इसका मतलब क्या, डेफिनेटली क्या होगी, उसकी कोई ना कोई मैग्नेटिक फील्ड भी होगी। अब अगर इसी मैग्नेटिक फील्ड में हमने क्या करा है, हम कंपास लेकर के आ गए हैं, कंपास की जो नीडल है वो खुद क्या है, एक छोटा सा मैग्नेट ही है। तो हम कर क्या रहे हैं, एक मैग्नेट को दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हैं। तो डेफिनेटली कंपास की जो नीडल होगी वो क्या करने लगेगी, ऐसे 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 करके डिफ्लेक्ट करने लगेगी। भाई कंपास की नीडल क्या है, ये एक मैग्नेट ही है, इसको आप कहाँ लेकर के आए हो, एक दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हो। तो जिस मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में लेकर के आए हो ना, वो मैग्नेट क्या करने वाला है, इसके ऊपर कोई ना कोई अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स लगाने वाला है, कोई ना कोई मैग्नेटिक फोर्स लगाने वाला है, जिसके कारण कंपास के अंदर रखी हुई जो नीडल है ना उसकी, वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शुरू कर देगी, वो मूवमेंट शुरू कर देगी। तो हमें पता चलेगा कि अच्छा कंपास की नीडल अगर डिफ्लेक्ट कर रही है, इसका मतलब क्या कि हम कंपास को कहाँ लेकर के आए हैं, किसी दूसरे मैग्नेट के कॉन्टैक्ट में लेकर के आए हैं। अब आप बोलोगे कि मैम दूसरा मैग्नेट तो हमारे पास था ही नहीं, कहाँ से आ गया? अरे भाई वायर तो था ना, उस वायर में करंट तो फ्लो हो ही रहा था, तो अब वो वायर क्या बन चुका है, एक मैग्नेट, जिसकी क्या आ चुकी है, एक मैग्नेटिक फील्ड आ चुकी है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि तो यहाँ पे हमारे करंट का एक और टैलेंट आपके सामने आ चुका है कि जब भी करंट फ्लो होता है तो you know एक मैग्नेटिक इफेक्ट होता है करंट का जो कि प्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है, तो एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होना वो एक इंपॉर्टेंट टैलेंट है इलेक्ट्रिक करंट का, और मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करना वो दूसरा टैलेंट है किसका, हमारे इलेक्ट्रिक करंट का। ठीक है, तो बेसिकली अब इस इफेक्ट को, मैग्नेटिक इफेक्ट का यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, सर्किट में जो वीक करंट फ्लो हो रहा है उसको हम डिटेक्ट कर सकते हैं। कैसे, जरा देखते हैं। This can be done as follows. We take out a cardboard tray From the inside of a discarded match box. वो जो माचिस की डिब्बी होती है ना, उस माचिस की डिब्बी में से हम जो उसकी डिब्बी है, है ना, वो निकाल लेंगे, उसका बॉक्स निकाल लेंगे, कार्डबोर्ड की ट्रे निकाल लेंगे। Place a compass inside the cardboard tray, और एक कंपास को हम क्या करेंगे, उस कार्डबोर्ड की ट्रे में, माचिस की डिब्बी में रख देंगे। Wrap an electric wire a few times around the cardboard tray so as to make a type of a coil of wire around the compass. अब आपको क्या करना है, माचिस की डिब्बी में आपने कंपास रख तो दिया, रखने के बाद में आप क्या करोगे, रखने के बाद में आप पूरी की पूरी जो माचिस की डिब्बी है उसमें आप एक तार को लपेट दोगे, इलेक्ट्रिक वायर को आप क्या करने वाले हो, फ्यू टाइम्स रैप करने वाले हो। The match box tray containing the compass inside it and having two wound up wires around it is connected in a place of a torch bulb in a circuit of the liquid to be tested for conductivity. तो बेसिकली अब एक ऐसे लिक्विड की कंडक्टिविटी को आप टेस्ट करना चाह रहे हो जिसकी कंडक्टिविटी के बारे में आपको पहले से ये पता है कि कंडक्टिविटी क्या होने वाली है, इसकी कम होने वाली है, और जिसके कारण अगर हम टॉर्च बल्ब यूज़ करेंगे तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। लेकिन फिर भी टेस्ट तो करना ही है, तो हम क्या करेंगे, टॉर्च बल्ब की जगह पे अभी हम एलईडी यूज़ कर रहे थे, अब हम एलईडी भी नहीं, अब हम क्या यूज़ कर रहे हैं, इसी पूरे सेटअप को हम यूज़ करने वाले हैं। मैच बॉक्स की जगह पे हम, मतलब सॉरी, टॉर्च बल्ब की जगह पे हम क्या रखने वाले हैं, ये माचिस की डिब्बी रखने वाले हैं जिसके कि अंदर हमने कंपास को रखा है और पूरे के पूरे हमने जो है ना इस डब्बे को वायर से क्या कर दिया है, लपेट दिया है, रैप कर दिया है। ठीक है, अब क्या होगा, when an electric wire a few times, uh, अच्छा, wrap an electric wire a few times around the cardboard tray so as to make, ये हो चुका है क्या, अच्छा ये रिपीट हो गया है, चलो ठीक है। अब इसके बाद में क्या हुआ है, देखो कुछ इस तरीके से सेटअप आपको कुछ ऐसा होगा कि आपने जो है ना यहाँ पे बैटरी लगा दी है और आपने जो है एक वेसल भी ले लिया है जिसके अंदर क्या पड़ा हुआ है, लिक्विड पड़ा हुआ है जिसकी कंडक्टिविटी को आप टेस्ट करने वाले हो, और साथ ही साथ आपने क्या करा है, इस पूरे वायर्स के थ्रू आपने कुछ इस तरीके से अपने कंपास को अटैच किया है। अब क्या करेंगे, चलो देखते हैं। Even if a weak electric current flows through the liquid in the circuit, the magnetic needle of a compass will show deflection. भले ही सर्किट में कितना भी वीक इलेक्ट्रिक करंट क्यों ना, अ, you know flow हो रहा हो, तो भी कंपास की जो नीडल होगी, मैग्नेटिक नीडल, वो क्या करेगी, डिफ्लेक्शन शो करेगी। क्यों? This is because even a weak electric current flowing through a wire produces magnetic field around it. And this magnetic field of electric current acts on the magnetic needle of the compass and deflects it from its usual north-south position. तो ये यहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छा सा GIF दिखाई दे कर, दे रहा होगा। इस GIF में हो क्या रहा है कि अच्छा, इसमें जो है ना फिलहाल के लिए हमने कोई इलेक्ट्रोलाइट यूज़ नहीं किया है। इस जीआईएफ में आपको सिर्फ इतना बताया जा रहा है कि किस तरीके से एक करंट कैरिंग वायर मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, जिसके कारण मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। और जब हम इस करंट कैरिंग वायर की मैग्नेटिक फील्ड में कोई दूसरा मैग्नेट रखते हैं, कौन सा, कंपास की नीडल जब हम रखते हैं तो देखो बाकायदा आपको नीडल में डिफ्लेक्शन नज़र आता है। उसकी जो यूजुअल पोजीशन होती है नॉर्थ साउथ पोजीशन, उस पोजीशन से वो डिफ्लेक्ट हो जाता है, वो शिफ्ट हो जाता है। तो देखो यहाँ पे हमारे पास सिंपल सा एक अपना बिजली का तार था जिसको कि हमने बैटरी के साथ में कनेक्ट किया। जैसे ही कनेक्ट किया तो जो वायर है उसमें जो है ना करंट फ्लो होने लगा। अब जैसे ही इस करंट कैरिंग वायर के पास हमने क्या रखा है, देखो नीचे कंपास रखा हुआ है, नीचे कंपास रखा है, साइड में बैटरी रखी है, बैटरी से हमने क्या करा है, एक तार को कनेक्ट कर दिया है। और हमारा सेटअप कुछ ऐसे है कि कंपास जो है ना उसके ठीक ऊपर से हम उस तार को लेकर के आए हैं। तो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जैसे ही आपने पूरा सेटअप अपना कंप्लीट किया, कंपास की जो नीडल है वो क्या करने लगी, डिफ्लेक्ट करने लगी। क्यों करी है डिफ्लेक्ट? क्योंकि जैसे ही सर्किट कंप्लीट, सर्किट कंप्लीट हुआ, जो वायर है उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होने लगा और जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुआ वो हो गई क्या, एक मैग्नेट। अब ये पूरा का पूरा जो करंट कैरिंग वायर है ये क्या बन चुका है, एक मैग्नेट बन चुका है। ऑल्दो ये एक टेम्प्रेरी मैग्नेट है लेकिन बन तो गया है ना थोड़े टाइम के लिए। तो इस मैग्नेट की क्या होगी, सपोज इतनी पूरी आप बोल सकते हो कि इस मैग्नेट की क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो जब इस मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में आप कंपास को लेकर क्या होगे, भाई कंपास की जो नीडल है वो भी क्या है, एक छोटू सा मैग्नेट ही है। तो आप एक मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में दूसरे मैग्नेट को लेकर के आ रहे हो तो डेफिनेटली वो जो बड़ा वाला मैग्नेट है वो क्या करने वाला है, छोटे वाले मैग्नेट के ऊपर या तो अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा या रिपल्सिव फोर्स लगाएगा, कुछ ना कुछ तो करने ही वाला है, मैग्नेटिक फोर्स तो लगने ही वाला है। तो एग्जैक्टली यहाँ पे यही तो हो रहा है कि करंट कैरिंग वायर के कांटेक्ट में जैसे ही आप क्या लेकर के आए हो, कंपास की नीडल को लेकर के आए हो, नीडल क्या करेगी, अपने यूजुअल नॉर्थ साउथ पोजीशन से डिफ्लेक्शन शो करेगी। इसका मतलब क्या कि करंट कैरिंग वायर ने मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस किया है किसके ऊपर, तो कंपास की नीडल के ऊपर। कोई ना कोई मैग्नेटिक फोर्स लगाया है, अट्रैक्टिव भी हो सकता है, रिपल्सिव भी हो सकता है। आई बात समझ में? अब इसी के कंटिन्यूएशन में, इसी के कंटिन्यूएशन में अगर आप क्या करो, एक इलेक्ट्रोलाइट ले लो। जैसे कि अभी तो मैंने आपको बताया था कि हमने अभी कोई इलेक्ट्रोलाइट लिया नहीं है। आप क्या करो, आगे जाकर के आप इलेक्ट्रोलाइट ले लो और यहाँ पे मतलब एक वेसल लो और उसमें आप क्या ले लो, इलेक्ट्रोलाइट ले लो।
ठीक है, ये रहा इलेक्ट्रोलाइट। तो जो भी आप करंट भेज रहे थे बैटरी से कहाँ, इलेक्ट्रोलाइट में, वो करंट, वो बेसिकली करंट जो है ना, इलेक्ट्रोलाइट जो है वो आगे भेज रहा है, और आगे भेजने के कारण ही वायर का जो ये वाला पोर्शन है, वायर का जो ये वाला पोर्शन है, इसमें क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, और यही इलेक्ट्रिक करंट आगे जाकर के हम बोल रहे हैं कि बैटरी के दूसरे टर्मिनल में जा रहा है। इसका मतलब क्या कि बीच में अगर हम एक इलेक्ट्रोलाइट लगा भी देंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट इलेक्ट्रिक करंट को आगे भेजेगा, सर्किट कंप्लीट होगा, जिसके कारण जो पूरा का पूरा वायर है वो क्या हो जाएगा, करंट कैरिंग बन जाएगा और एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, जिसके कारण कंपास नीडल में क्या होगा, डिफ्लेक्शन होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। So if a compass surrounded by wound up electric wire of a circuit including a liquid in it shows deflection, it will mean that the liquid conducts electricity और the liquid is a conductor of electricity. अगर हम बोल रहे हैं कि जो भी हम you know setup अपना तैयार करेंगे और वो लिक्विड क्या करेगा, बेसिकली uh, लिक्विड को इंक्लूड करने के बाद में अगर कंपास नीडल में डिफ्लेक्शन हुआ, इसका मतलब क्या, डिफ्लेक्शन क्या इंडिकेट कर रहा है कि जो भी आपने लिक्विड लिया है वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी का एक अच्छा कंडक्टर है। अच्छा नहीं तो एटलीस्ट कंडक्टर तो है ही, ठीक है। In order to to detect the electrical conductivity of a liquid, the two ends of a wire wound around the compass are connected at a place in the circuit where the two terminals of a torch bulb are normally connected. तो जैसे आप नॉर्मल बल्ब को कनेक्ट करते हो ना सर्किट में, वैसे ही आप क्या करने वाले हो, कंपास को कनेक्ट करने वाले हो, ठीक है। When we test the electrical conductivity of liquids such as vinegar, lemon juice, tap water, rain water, sea water, distilled water, milk, vegetable oil and honey with the help of a compass surrounded by uh, wire of a circuit. तो बेसिकली हमारे पास सब कुछ ऐसे सॉल्यूशंस हैं जिनकी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी के ऊपर हमको पहले ही डाउट है, है ना। ना वो एसिडिक सॉल्यूशंस हैं, ना वो बेसिक सॉल्यूशन है, ना ही वो सॉल्ट सॉल्यूशंस हैं, ठीक है। वो मतलब एसिडिक सॉल्यूशन तो है लेकिन वीक एसिड वाले हैं, जैसे कि विनेगर, लेमन जूस, दूध हो गया, है ना, डिस्टिल्ड वाटर हो गया, टैप वाटर। देखो tap water, rain water, sea water, distilled water, इनके ऊपर हम अपने अगले सेशन में और थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। मिल्क, वेजिटेबल ऑयल, हनी, इन सब के ऊपर हम क्या करने वाले वाले हैं, इन सभी लिक्विड्स की कंडक्टिविटी को हम टेस्ट करने वाले हैं। कैसे? तो मैग्नेट का यूज़ करके, कंपास का यूज़ करके। तो when liquids such as vinegar, lemon juice, tap water, rain water and sea water, इन सभी में से जब आप vinegar, lemon juice, tap water, rain water, sea water को जब आप शामिल करोगे तो डेफिनेटली कंपास की नीडल में क्या होने वाला है, डिफ्लेक्शन होने वाला है, जो कि क्या बताएगा, जो कि ये बताएगा कि भाई ये सब क्या है, कंडक्टिंग लिक्विड्स हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको ये जीआईएफ दिखाई दे रहा होगा, बाकायदा आपने क्या करा है, वेसल में इलेक्ट्रोलिटिक सेल में आपने विनेगर लिया है, बैटरी लगाई है, पावर सेल लगाया आपने, और यहाँ पे आपने क्या करा हुआ है, कंपास रखा हुआ है। तो देखो जैसे आपका सर्किट कंप्लीट होता है, कंपास की जो नीडल है वो अपने नॉर्थ साउथ, यूजुअली जो कंपास की नीडल है वो कैसी होती है, नॉर्थ साउथ पोजीशन में ही होती है, क्योंकि वो अर्थ के हिसाब से होती है, ठीक है। उसका डिटेल आप क्लास नाइन में समझोगे। तो देखो डिफ्लेक्शन आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है, क्यों हुआ? कहने को तो आपने विनेगर लिया था, अब अगर इसी की जगह पे मैं बल्ब रख देती, बल्ब अगर मैं रख देती तो बल्ब ग्लो नहीं करता, या करता भी तो हम बोलते हैं कि बिल्कुल you know dim. क्यों? क्योंकि सर्किट में डेफिनेटली क्या हो रहा है, कम इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, तो जिसके कारण पूरा का पूरा असर किस पे पड़ रहा था, बल्ब पे पड़ रहा था। लेकिन अब हमने बल्ब को लिया ही नहीं, वो मसला ही हमने खत्म कर दिया। जहाँ पे डाउट आ रहा है उसको हम हटा देंगे। तो हम क्या करेंगे, तो एलईडी का यूज़ करेंगे या फिर कुछ इस तरीके से हम कंपास नीडल का यूज़ करेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में अब देखो जब हमने लेमन जूस लिया है तो लेमन जूस लेने पे भी क्या हुआ है, बाकायदा आपको कंपास की जो नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन नज़र आ रहा होगा। जहाँ डिफ्लेक्शन हुआ वहाँ समझ लो कि सर्किट में क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है, तभी तो उस सर्किट में क्या आ चुकी है, एक मैग्नेटिक फील्ड आ चुकी है, और उसी फील्ड के कारण कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है वो क्या हो रही है, डिफ्लेक्ट हो रही है, क्योंकि उसके ऊपर कोई ना कोई फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स लग ही रहा है। तो कुल मिलाकर के आप बोल सकते हो कि वो चाहे विनेगर हो या फिर वो चाहे क्या हो, लेमन जूस हो, आपको डिफ्लेक्शन तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि भले ही इलेक्ट्रिक करंट कम हो रहा है फ्लो, लेकिन हो तो रहा है ना एटलीस्ट। तो this shows that vinegar, lemon juice, tap water, rain water, sea water are conductors of what? Electricity. फिर when liquids like distilled water, milk, vegetable oil and honey are included in the circuit, no deflection is observed in the magnetic needle of the compass. This shows that, अच्छा अब जब आप डिस्टिल्ड वाटर को, दूध को, वेजिटेबल ऑयल को, इन सबको जब आप यूज़ करोगे तो कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा कंपास की नीडल में। ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि भाई ये सब के सब क्या है, नॉन कंडक्टिंग लिक्विड्स हैं। From the above discussion, we conclude that some liquids are good conductors of electricity, whereas the other liquids are poor conductors of electricity. Most of the liquids that conduct electricity are solutions of acids, bases and salts. जैसा कि हमने विनेगर और उनकी बात करी थी, विनेगर की और you know लेमन जूस वगैरह की, तो उसमें हमने देखा था कि क्या है, वो एसिड्स के ही तो सोल्यूशन है। माना कि वो कैसे हैं, वीक एसिड्स हैं, लेकिन अल्टीमेटली आप बोल सकते हो ना कि विनेगर को अगर आप पानी में डालोगे तो वो एसिडिक सोल्यूशन ही बनेगा, एसिटिक एसिड सोल्यूशन। अगर आप लेमन जूस को पानी में डालोगे तो वो क्या बनेगा, सिट्रिक एसिड सोल्यूशन। तो कुल मिलाकर के वो एसिडिक सोल्यूशन ही होगा, भले वीक क्यों ना हो। This is because the solutions of acids, bases and salts contains, contain charged particles या called ions which conduct electricity.
through these solutions. आई बात समझ में? तो कुल मिलाकर के आज के सेशन के लिए बस इतना ही। तो आज के सेशन में हमने कई सारी बातें पढ़ ली हैं, समझ ली हैं, कैसे वीक करंट को हम, जो कि सर्किट में फ्लो हो रहा है लिक्विड के through to be more specific, उसे हम कैसे डिटेक्ट करें। तो बल्ब तो हम बोलते हैं कि वीक करंट को डिटेक्ट करने में फेल हो जाता है, टॉर्च बल्ब, तो इसलिए हम या तो एलईडी का यूज़ करते हैं जिसके फिलामेंट्स को ज़्यादा you know हीट चाहिए ही नहीं होती है गर्म होने के लिए। थोड़ा बहुत भी अगर करंट जाएगा सर्किट में उनके थ्रू तो वो गर्म हो जाएंगे हीटिंग इफेक्ट से, और गर्म होने के बाद में वो ग्लो करने लगेंगे। या बेहतरीन एक और तरीका क्या है, कंपास का यूज़ करना, ठीक है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अगले सेशन में हम टैप वाटर, डिस्टिल्ड वाटर, इन सब अलग-अलग पानियों पे थोड़ा सा और डिस्कशन करेंगे। तो तब तक आप क्या करेंगे, आप विजिट करेंगे हमारी ऑफिशियल वेबसाइट। जैसे ही आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट खोलोगे आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform, जहाँ पे आपके पास क्लास ट्वेल्थ से लेकर के किंडरगार्टन तक के सभी कोर्सेज होते हैं अवेलेबल। अब सपोज आपको class 8 देखनी है तो आप क्या करोगे, class twelfth, eleventh, ए, टेंथ, नाइन्थ, एट्थ, एट्थ पे जाके क्लिक करोगे। जैसे क्लिक करोगे तो class 8 के सभी सब्जेक्ट्स यहाँ पे आपको दिखाई देने लगेंगे। अब class 8 science पे क्लिक करना, जैसे ही क्लिक करोगे तो class 8 science N C E R T by Vibhuti Khare ऐसा पेज आपके सामने खुल जाएगा। अब यहाँ पे हमने जितने भी चैप्टर्स कर लिए हैं, जो भी हम कर रहे हैं, सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे। एग्जाम्पल आपको फर्स्ट चैप्टर ही देखना है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, तो इस चैप्टर के टोटल 14 लेक्चर्स हैं, सभी के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना, इस चैप्टर का जो फर्स्ट सेशन है इंट्रोडक्शन वाला, वो आपके सामने खुल कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। तो कुछ ऐसे ही आप सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे देख सकते हो। फ़ायदा क्या होता है ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करने का कि यहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पे सभी टॉपिक्स के होते हैं नोट्स भी available. So do visit our official website, कौन सी वाली, यही वाली, magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.